हेलो एवरीवन, मेरा नाम साक्षी तोमर है और मैं आप सभी की बायोलॉजी एजुकेटर हूँ। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस। आप सब लोग बेटा CUET की तैयारी में अब लग चुके होंगे या फिर लगने वाले होंगे, ठीक है। लेकिन मैं बता दूं इस चैप्टर से कम से कम तो नहीं ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन तो बेटा बनते हैं। कितने? ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं। एंड मोस्टली बच्चे इस चैप्टर को थोड़ा सा टफ मानते हैं और इसी से ही नंबर डिडक्ट होते हैं, है ना। तो आज इस चैप्टर को बिल्कुल बेसिक से लेके पढ़ेंगे और साथ ही साथ इस पूरी क्लासेस में चैप्टर के साथ साथ जितने भी मेन कॉन्सेप्ट है उनको मैं पूरी कोशिश करूंगी यार बहुत इजी से इजी वे में आप सबको समझाऊं और विद क्वेश्चंस भी हम लोग करने वाले हैं, यानी कि विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम ये चैप्टर को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो बायोटेक्नोलॉजी से अगर आपकी बात करें, बायोटेक्नो आप लोग नाम से ही समझ रहे हो, यानी कि बायो यानी कि लिविंग, एंड इसके अंदर हम लोग टेक्नोलॉजी का टिंट दे देते हैं, टेक्नोलॉजी को यूज कर लेते हैं, ठीक है। टेक्नोलॉजी को इसके यूज से हम जितने भी लिविंग थिंग्स हैं, जैसे कि सेल्स हैं, टिश्यूज हैं, ऑर्गन्स हैं, उनके अंदर चेंजेस कर देते हैं। यानी कि बायोटेक में आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग कर रहे हो change in cell, tissue for our welfare, for human welfare, ठीक है। मैं लिख सकती हूँ change in tissue, change in tissue, cell और एनी जीन, और एनी जीन। बेसिकली हम जीन के लेवल पर चेंज कर रहे हैं फॉर ह्यूमन वेलफेयर, जिससे कि मानव का उत्थान हो, मानव का ज्यादा से ज्यादा विकास हो, ह्यूमन वेलफेयर। और ये चीज अगर आप लोग सोच रहे हो कि यार ये तो बहुत ज्यादा मॉडर्न चीज है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस बायोटेक्नोलॉजी का यूज बहुत बहुत सालों पहले से हो रहा है। जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि जैसे कि दही बनाना, हम दही बनाने के लिए क्या करते हैं, एक थोड़ा सा लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया लेते हैं। आप जाते हो ना घर पे खटखटाने, आंटी को दीदी को, अरे थोड़ा सा खट्टा दे दो, थोड़ा सा जामन दे दो, और थोड़े हल्के से गुनगुने दूध के अंदर उस खट्टे को या फिर उस जामन को डाल देते हो। वो जो छोटा सा खट्टा सा बैक्टीरिया है ना, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया है, वो ऐसा इनॉक्यूलम काम करता है। मतलब थोड़ा सा डाला उसको, उसकी जो कंडीशंस थी, प्रॉपर कंडीशन थी, डिजायरेबल कंडीशंस थी, उस बैक्टीरिया को मिली और वो उसने उस द-, दूध को किसमें, कर्ड में कन्वर्ट कर दिया, है ना। चेंज तो हो रहा है बायोलॉजी का, यानी कि बायो लिविंग, उसमें क्या है, लैक्टोबैसिलस एक लिविंग है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उसने चेंज कर दिया। तो आप बायोटेक्नोलॉजी की बेटा बात करोगे तो ये भी दो है, एक है मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी जो हम लोग आ-, अब पढ़ते हैं और एक होती है ट्रेडिशनल बायोटेक्नोलॉजी। एक है ट्रेडिशनल।
और आप लोग इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हो मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी, जो पहले यूज होती थी और जो अब यूज होने लगी है। ट्रेडिशनल बायोटेक्नोलॉजी में हम लोग क्या-क्या बना रहे थे? हम लोग बना रहे थे curd, curd, dosa, idli, cake, ये सारी चीजें क्या हैं? ट्रेडिशनल हैं। कर्ड, डोसा, इडली, केक, है ना। इन सारी चीजों में किसका यूज हो रहा था? Use of micro organism, micro, micro organism, ठीक है। लेकिन हम उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं कर रहे थे, बस इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ग्रो करने के लिए एक ऑप्टिमम कंडीशन। लेकिन इस चैप्टर के अंदर हम केवल और केवल क्या पढ़ रहे हैं? मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी पढ़। मॉडर्न बायोटेक की बात करोगे तो यार ये तो आजकल हर जगह यूज हो रही है, ठीक है। आपने ह्यूमन रिप्रोडक्शन, ह्यूमन हेल्थ पढ़ा होगा, उसके अंदर क्या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन किसका एग्जाम्पल है? मॉडर्न बायोटेक का एग्जाम्पल है, है ना। एक मूवी भी आई थी उस पर करीना कपूर की, क्या नाम था? गुड न्यूज। तो वो गुड न्यूज किसके ऊपर थी? मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के ऊपर तो थी। एक स्पर्म गलत ओवम से फ्यूज हो जाता है ना, रॉन्ग उसमें चेंजेस हो जाते हैं, वो भी किसका एग्जाम्पल है? मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का एग्जाम्पल है। अभी देखा आप सबने कि कोरोना हुआ, कोरोना में इतने नंबर ऑफ, मतलब मिलियन नंबर ऑफ क्या बनी, वैक्सीन्स बनी, किसकी? कोरोना वैक्सीन इतने कम टाइम में कैसे बनी? बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से। इतनी सारी क्या ड्रग्स बनते हैं, एंटी थेरेपेटिक्स ड्रग्स बनते हैं, मेडिसिन में यूज होता है, सर्जरी में यूज होता है, बहुत सारी बहुत सारी <coughs> डिजीज में यूज होता है, वो सब क्या है? मॉडर्न, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का ही यूज है, ठीक है। मैं लिख सकती हूँ आईवीएफ, उसके बाद डीएनए वैक्सीन्स है ना, डीएनए के अंदर चेंज करके जो हम जितनी भी वैक्सीन्स लगा रहे हैं, ड्रग्स बनाने में यूज रही ड्रग्स, इसका मतलब वो वाली ड्रग्स नहीं है, तुम लोगों का नाम सुनते ही उसका दिमाग चलता है, ये सारी क्या है? मेडिसिन हैं, ठीक है। एंटीबायोटिक्स बनाने में यूज हो रहा है। तो इस चैप्टर के अंदर हम यही चीजों के अंदर डील करने वाले हैं। इसका अगला चैप्टर आप देखोगे कि जिसके अंदर हम सारी ये एप्लीकेशंस में देखते हैं, लेकिन इस चैप्टर के अंदर देखते हैं कि ये जो डीएनए है, ये जो जीन है, ये बनता कैसे है, है ना, ये बनता कैसे है, ये इसकी के पूरे के पूरे चैप्टर्स के अंदर हम देख रहे हैं। इसमें एक डेफिनेशन है जो हर बार पूछी गई है, मतलब मोस्टली मैं देखा है क्वेश्चंस में पूछी जाती, जाती है कि बायोटेक्नोलॉजी की डेफिनेशन क्या है, वो यूरोपियन फेडरेशन ने दे रखी है। किसने बेटा? यूरोपियन फेडरेशन ने इसकी क्या डेफिनेशन दे रखी है? European federation of European Federation of Biotechnology, European Federation of Biotechnology, biotech. इन्होंने बायोटेक्नोलॉजी की क्या डेफिनेशन दे रखी है? इन्होंने दे रखा है इंटीग्रेशन ऑफ नेचुरल साइंस, है ना। ये कुछ ऐसा ही नाम है, मतलब कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, which is the right definition according to EFB। MCQ में कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है, एंड एनसीईआरटी की तो एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। Integration of, integration of natural science, organism, cells, organisms, cells for, uh, for and molecular diagnosis करते हैं हम। क्या करते हैं बेटा? मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस, ठीक है। इसकी मदद से हम क्या कर रहे हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाते हैं, नहीं बनाते हैं, बनाते हैं, प्रोडक्ट्स बनाते हैं, सर्विसेज देते हैं लोगों को, प्रोडक्ट्स दे रहे हैं, सर्विसेज दे रहे हैं लोगों को। That is known as biotechnology. EFB की डेफिनेशन है, कभी-कभी पूछ ली जाती है। और देखो कोई, कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता आपके पेपर में क्या पूछा जाए, तो बेटा एनसीईआरटी की तो एटलीस्ट हम इतना तो कर सकते हैं ना कि एनसीईआरटी की तो एक भी लाइन हम लोग छोड़ना अफोर्ड कर ही नहीं सकते, है ना। तो देखो इस चैप्टर के अंदर आप लोग कुछ पहले प्रिंसिपल्स देखोगे कि ये जितना भी बायोटेक्नोलॉजी बन रही है, यानी कि बायोटेक की मदद से जितने भी जीन्स बन रहे हैं, जितने भी नए जीन्स डाले जा रहे हैं या हटाए जा रहे हैं, उसमें कुछ प्रिंसिपल्स का यूज होता है, ठीक है। वो प्रिंसिपल्स क्या क्या है, वो मेनली दो प्रिंसिपल्स हैं जो आपको याद रखने हैं, जो इस पूरी बायोटेक्नोलॉजी के अंदर यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो मैं लिख सकती हूँ कि मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के अंदर, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी की हम केवल इसमें बात करेंगे, ये पूरा का पूरा किस पे काम कर रहा है, दो प्रिंसिपल्स पे काम कर रहा है मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी। कौन से प्रिंसिपल है? जेनेटिक इंजीनियरिंग, पहला है जेनेटिक इंजीनियरिंग, दूसरा कौन सा है? दूसरा है bio process engineering, bio process engineering. ये दो प्रिंसिपल हैं जिसके ऊपर ये पूरा काम कर रहा है, बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग।
Bio process engineering and genetic engineering, ये दो प्रिंसिपल है जिसपे पूरा का पूरा बायोटेक का बायोटेक्नोलॉजी काम कर रही है। अगर आप जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात करोगे तो यार नाम से ही आप समझ पा रहे हो जेनेटिक यानी कि आप किसी के जीन्स के अंदर छेड़खानी कर रहे हो, यानी कि change in DNA chemistry, change in DNA chemistry, DNA की केमिस्ट्री को ही आप लोग चेंज कर डालते हो। और इसके अंदर बहुत सारी बहुत सारी क्या चीज़ें यूज़ होती है, जैसे कि आप देखोगे पॉलीमरेज चेन रिएक्शंस देखोगे और जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस देखोगे, इसकी मदद से हम लोग क्या एक जीन को ही चेंज कर देते हैं, वो है जेनेटिक इंजीनियरिंग। फिर है जब उस जीन को हमने चेंज कर दिया उसके बाद हमें उसको ग्रो करना होता है, क्योंकि देखो अगर हम कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, ऐसा नहीं हमने एक जीन एक होस्ट के अंदर डाल दिया और वो होस्ट बहुत ज़्यादा रेप्लिकेट करेगा और सब में चला जाएगा, नहीं, असलियत में बेटा ऐसा कुछ भी नहीं होता है। एक्सपेरिमेंट में अगर आप देखोगे, अगर ये वाला जीन है और हमने इसको 100 बैक्टीरिया में डाला है तो अगर रियल में देखोगे ये केवल 30 में ही जाएगा, 70 में नहीं जाता, एक्सपेरिमेंट में नहीं होता। तो हमें इसके लिए कि सब में जाए ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए, अभी बताएँगे, किसी किसी को भी नहीं पता रिकॉम्बिनेंट डीएनए किसे बोलते हैं, वो भी देखेंगे। तो उसको देखने के लिए हमें उसको सेल को एक ऑप्टिमम कंडीशंस देनी पड़ती है, एक स्टेराइल कंडीशंस प्रोवाइड करनी होती है। स्टेराइल कंडीशंस किसमें देंगे? बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग में स्टेराइल कंडीशंस देनी पड़ती हैं। स्टेराइल कंडीशंस कौन सी होती हैं? जैसे कि <clears throat> कंटामिनेशन ना हो, यानी कि नो कंटामिनेशन। हम जो हम जो ऑर्गेनिज्म चाह रहे हैं या हम जो चाहते हैं कि हाँ पर्टिकुलर यही सेल ग्रो होना चाहिए और हमारे एनवायरनमेंट में इतने सारे बैक्टीरिया हैं, इतने सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं, वो ग्रो ना हो, एक पर्टिकुलर सेल ग्रो कराएँ, उसके लिए हमें क्या चाहिए? एक स्टेराइल कंडीशंस चाहिए। स्टेराइल कंडीशंस मतलब कि और भी कोई और कोई सेल या कोई और माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या डिजायर्ड डिजायर्ड सेल ही ग्रो, डिजायर्ड सेल ग्रो। तो ये दो मोटे मोटे प्रिंसिपल्स हैं जो हम इस मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के अंदर क्या बेटा यूज करने वाले हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात कि नहीं है? आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि बेटा इसके बाद एक और चीज होती है, दैट इज जीन क्लोनिंग। मैं पहले ही आप सबको ये सारी चीजें बताती चल रही हूँ ताकि मैं आगे इन सब चीजों का नाम लूँगी तो आपको क्लियर रहे, यार ये जीन क्लोनिंग क्या होती है, ये बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग क्या होती है, ये स्टराइल कंडीशंस क्या होती हैं, ताकि आप सबको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएं, ठीक है। इस मोटे मोटे चीजों के अंदर आप ये देखो कि इसके बाद हम लोग करते हैं जीन क्लोनिंग। जीन क्लोनिंग यानी कि हम वो वाले जीन को चुनते हैं जो हमें चाहिए। इसको समझने के लिए आप एक स्टोरी सुनो, आप एक को एक स्टोरी सुननी पड़ेगी इसको क्लियर करने से पहले। मानो ये एक लड़की है और इसका नाम क्या है? इसका नाम है चीकी। इसका नाम क्या है? चीकी, ठीक है। और ये एक लड़का है, मोटू सा लड़का है, ठीक है, इससे मोटू सा लड़का है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है चीकू, चीकू एंड चीकी। इसका नाम क्या है बेटा? इसका नाम है चीकू। अरे ये तो हट गया। इसका नाम है क्या? इसका नाम है चीकू। तो ये दो हैं, एक है चीकू, पता नहीं आज क्या हो रहा है, मान लो ये है चीकू और ये है चीकी। ये जो चीकी वाली लड़की है ना, ये क्या है ना, ये बहुत हेल्दी खाती है, इसको बहुत अच्छा अच्छा खाना पीना पसंद है, ये बाहर का अनाप शनाप चीजें नहीं खाती, she is a healthy girl. और अगर आप इसको देखोगे चीकू को, ये क्या है, तो दोस्तों क्या चला जाता है नुक्कड़ पे और क्या खाता है, मोमोज खाता है, फ्रेंच फ्राइज खाता है, रोजाना का इसका बाहर का है, खा खा के मोटू हो चुका है, कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ चुका है, कुछ पता ही नहीं है बस, और लेजीनेस इसमें आती जा रही है। तो चीकू की मम्मी सोचती है यार ये तो बड़ी टेंशन वाली बात है, घर का खाना खाना कैसे चालू करेगा, ये घर का खाना खाना कैसे चालू करेगा। तो इन चीकू और चीकी की एक कॉमन फ्रेंड होती है, क्या नाम लेंगे उसका, हम्म, ऐसा ही कुछ क्यूट सा नाम लेते हैं। उसकी एक कॉमन दोस्त होती है इन दोनों की, और उसका नाम क्या होता है, उसका नाम होता है मीठी। चलो उसका नाम क्या होता है, मीठी। ये बहुत मीठी मीठी बातें करती है। Her name is Meethi, her name is Meethi, ठीक है। तो इसकी मम्मी, चीकू की मम्मी सोचती है मीठी इन दोनों की कॉमन फ्रेंड है, अगर मैंने मीठी को बोला, मैं मीठी को बोल दूँगी कि चीकू की फ्रेंडशिप चीकी से करवा दे, ताकि जो मेरा बेटा है जो फालतू अपने दोस्तों के साथ घूमता है ना, जो अनहेल्दी खाते हैं, ये वो खाना छोड़ के इसके साथ हेल्दी हेल्दी खाना चालू कर दे। कौन कौन चीकी के साथ ही रहने लग जाए, यानी कि चीकू और चीकी की दोस्ती करवा दे, ऐसा चीकू की मम्मी ने सोचा। और चीकू की मम्मी ने क्या सोचा कि मैं ये वाली बात अब चीकू से तो सीधा बोलूँगी नहीं, क्योंकि वो तो मेरी बिल्कुल सुनता ही नहीं है, सुनता तो ऐसा मोटा थोड़ी होता। तो इसकी मम्मी ने बोला किसको, मीठी को। मीठी ने इसकी और इसकी फ्रेंडशिप करवा दी और अब ये दोनों साथ में रहने लगे। और ये जब दोनों साथ में रहने लगे तो इसकी जो क्वालिटी थी, इसकी कौन सी क्वालिटी थी, ईट हेल्दी। इसकी कौन सी क्वालिटी थी, इसकी क्वालिटी थी ईटिंग हेल्दी चीजें, है ना, ईट हेल्दी। अब ये वाली क्वालिटी किसमें आ गई, ये वाली क्वालिटी आ जाती है चीकू के अंदर, ईट हेल्दी। ये वाली क्वालिटी आ जाती है किसके अंदर, चीकू जी के अंदर ये वाली क्वालिटीज आ जाती है। इसकी मम्मी बड़ी खुश हो जाती है, समझ रहे हो। अब देखो, अब जो ये वाली क्वालिटी ना ईट हेल्दी, ये है हमारा डिजायर्ड जीन। अब आप इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे ऐसे नाम सुनोगे जो मैं बोलने वाली हूँ, ताकि अब आपको क्लियर चीजें पता चल जाएँगे। ये है डिजायर्ड जीन, डिजायर्ड जीन जो हमें ट्रांसफर करवाना है किसके अंदर, चीकू के अंदर। और जिसके अंदर ट्रांसफर करवाना होता है वो होते हैं हमारे होस्ट भैया। कौन है चीकू, कौन है यहाँ पे, चीकू इज अ होस्ट।
चीकू भैया हैं हमारे होस्ट, और ये मीठी कौन है जो एक जगह से ये वाले जीन को ट्रांसफर कर रही है? ये कौन है? ये है हमारी वेक्टर मीठी। This is known as vector. अब पूरे चैप्टर में मैं यही नाम लूंगी, ठीक है। डिजायर्ड जीन जो हमारे लिए अच्छा है, जिसको हमें ट्रांसफर करवाना है, किसके अंदर, जिसमें ट्रांसफर करवाएंगे उसको बोलेंगे होस्ट, और जो इस चीजों को ट्रांसफर करेगा that is known as vector. समझ लो, that is known as vector. तो पूरे बायोटेक्नोलॉजी के चैप्टर के अंदर यही स्टेप्स लगेंगे। पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग सीखेंगे कि जो हमारा डिजायर्ड जीन है, जो हमें चाहिए, हम उसको कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे। पहले उसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। यही हम इसके अंदर पूरे चैप्टर के अंदर करने वाले हैं। डिजायर्ड जीन को कैसे डीएनए से बाहर निकाला जाए। फिर जब हमने उसको ढूंढ लिया, फिर हम बढ़िया सा प्लाज्मिड ढूंढेंगे, प्लाज्मिड यानी कि वेक्टर, बढ़िया सा वेक्टर ढूंढेंगे। इसके अंदर प्लाज्मिड आप आगे पढ़ोगे, वेक्टर ढूंढेंगे, ठीक है, बढ़िया सा जो इस वाले को इसको ट्रांसफर कर दे, और फिर होस्ट के अंदर किस मेथड से ट्रांसफर करना है वो भी देखेंगे, किस मेथड से उसको ट्रांसफर करेंगे वो भी हम लोग देखेंगे। तो पूरे चैप्टर में यही है, पहले डिजायर्ड जीन निकालेंगे, फिर उसको हो वेक्टर के अंदर डालेंगे, और फिर वेक्टर से होस्ट के अंदर डालेंगे। ये तीन ही स्टेप्स हैं बेसिकली, और इनमें कौन कौन सा प्रोसेस लगता है वो अब आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा, क्योंकि अब आपको बेटा पता लग चुका है कि एक्सट्रैक्शन कैसे होता है, वेक्टर कौन होता है एंड होस्ट कौन होता है, ठीक है। तो हम जीन क्लोनिंग की बात कर रहे थे। जीन क्लोनिंग में आप लोग देखोगे, जीन क्लोनिंग, जीन क्लोनिंग के अंदर बेटा आप लोग क्या देखने वाले हो कि इसके अंदर पहले होने वाला है आइडेंटिफिकेशन ऑफ जीन। हम लोग अपने डिजायर्ड जीन देखेंगे पहले, क्या देखेंगे, identification of, identification of desired gene, of desired gene. ये हमारा जीन का आइडेंटिफिकेशन क्या है, जीन कैसे, कौन सा जीन हमें ट्रांसफर करना है, पहले तो हम वो आइसोलेट करेंगे, आइडेंटिफिकेशन करेंगे, फिर उसका इंट्रोडक्शन करेंगे जीन का किसके अंदर, होस्ट के अंदर। जब हमें जीन का पता चल जाएगा फिर हम उसको होस्ट के अंदर ट्रांसफर कर देंगे, यानी कि transfer of desired gene, desired gene into host, into host. फिर तीसरी चीज हम लोग क्या देखेंगे कि हम उसकी क्या करेंगे, मेंटेनेंस करेंगे स्टेराइल कंडीशंस में, ताकि वो ग्रो कर पाए, यानी कि maintenance of sterile condition, maintenance of sterile conditions.
ये तीनों ही चीजें हम इस चैप्टर के अंदर देखने वाले हैं। क्लियर? क्लियर? अब जैसे फॉर एग्जाम्पल, अब मैं आपको इसका एग्जाम्पल देती हूँ। मानो ये एक सेल था, क्या था बेटा? ये एक सेल है, किसी भी बैक्टीरिया का है, कुछ भी मान लो, इसके पास ये है कुछ तो अपना जीन होता है, और अभी बताऊंगी कि इसके पास एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जीन भी होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जीन भी होता है, ठीक है। ये हमारा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जीन है। इसके पास एक स्पेसिफिक क्वालिटी है जो हमें इससे चुरानी है। ये <clears throat> ये क्या है? हमारा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है। क्या बेटा? ये है हमारा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन, ये पिंक कलर का जो है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन, ठीक है, ये है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। और ये किसका सेल है? ये है सेल्मोनीला का सेल है, सेल्मोनीला का सेल जो हमें इससे एक्सट्रैक्ट करना है। जब हम इससे एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है, हमें ने पहले इस सेल को, इस वाले प्लाज्मिड को निकालना पड़ेगा बाहर, और इसका ये वाला पार्ट हमें कट करना पड़ेगा जो हमें चाहिए, है ना। ये वाला पार्ट चाहिए हमें, ये वाला पार्ट तो इसका कैंची से, किससे बेटा? कैंची लानी पड़ेगी घर से निकाल के, और यहाँ से इसको ऐसे कट करना पड़ेगा, तभी तो हम वो वाला जीन निकाल पाएंगे। जब हम इसको यहाँ से कट कर लेंगे, फिर हम इसको अपना वेक्टर के अंदर डालेंगे। किसके अंदर? इसको हम अपना वेक्टर के अंदर डालेंगे। वेक्टर के अंदर हमें इंसर्ट करना पड़ेगा, जिसके अंदर से मानो अब ये वेक्टर है जो मैंने अभी आपको मीठी का एग्जांपल दिया था, ये सेल है, ठीक है। अब इसके अंदर इसको काट के इसके अंदर इसको लगा देंगे, ठीक है। पहले तो हम इसको वेक्टर के अंदर लगाएंगे, ये वेक्टर का जीन है, ये वेक्टर का जीन है, इसको कट करा और हमने इसका ये वाला पार्ट यहाँ पे चिपका दिया ग्लू से। ये वेक्टर था, ये क्या था? ये वेक्टर था, और फिर हमने इसको ट्रांसफर कर दिया ये अपने होस्ट के अंदर। किसके अंदर ट्रांसफर कर दिया? अपने होस्ट के अंदर हमने इसको ट्रांसफर कर दिया। बेटा देखो उसमें ना कलर का मेन खेल है, है ना, कलर से मैं नहीं बनाऊंगी ना तो आप लोगों को क्लियरली भी नहीं समझ में आएगा। मुझे पता है इसमें बहुत सारे बच्चे पहली बार ये वाला चैप्टर पढ़ रहे होंगे या कुछ भूल जाते हैं यार, है ना, इंपॉर्टेंट तो है चैप्टर। और फिर इसकी क्या, इसको स्टेराइल कंडीशन देंगे, क्या देंगे इसको? स्टेराइल कंडीशंस देंगे और फिर इसको रेप्लिकेट करेंगे।
ऐसे। अब इसको ऐसी इसकी एग्जैक्ट कॉपीज बनाएँगे बहुत सारी। इस एक्सपेरिमेंट को सबसे पहले किसने करा था? सबसे पहले इस इस एक्सपेरिमेंट को करा था हर्बर्ट एंड बोअर ने, sorry Stanley Cohen and Herbert Bower ने। पहली बार ये एक्सपेरिमेंट करा गया था। उन्होंने सेल्मोनीला में से ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन और सेल्स में डाले थे, तो देखा कि ये भी कैसा बन गया, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बन गया। इसको Stanley Cohen and Herbert Bower ने किया था। दिस एक्सपेरिमेंट किसने किया था, नाम लिख देती हूँ मैं बस ना, ताकि सब कुछ याद रहे। Stanley Cohen and Herbert Bower and Herbert Bower. This experiment is done by Stanley Cohen and Herbert Bower. इन दोनों ने इस एक्सपेरिमेंट को किया था और इससे पता लगाया था कि हम ऐसे कोई भी जीन को कट करेंगे, फिर उसको फेविकॉल से मजबूत जोड़, फेविकॉल का जोड़ है ना, अभी डिटेल में पढ़ेंगे क्या क्या है ये सारी चीजें, फिर उसको चिपकाया और फिर उसको ट्रांसफर करा। ये पहली बार चीजें देखी गई, ठीक है, यानी कट करा, चिपकाया और फिर ट्रांसफर करा। अब देखो ये सारी चीजें करने में बहुत सारे टूल्स लगे होंगे, है ना। अगर आप लोग सब्जी बना रहे हो, सब्जी बनाने में टूल्स नहीं लगे, आपकी गैस नहीं लगी, आपको कढ़ाई नहीं चाहिए, आपको चमचा नहीं चाहिए, सब टूल्स ही तो हैं। तो ये सब काटना पीटना जोड़ना, इन सब के लिए क्या लगे, इन सब के लिए बहुत सारे टूल्स का यूज हुआ, यानी कि tools for R DNA technology. अब ये आर डीएनए तो है, that is R DNA. R DNA क्या होता है, जो बनाया गया डीएनए है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। अब बात करते हैं tools for R DNA, tools for R DNA technology, यानी कि अब हमें इसके अंदर बहुत सारे टूल्स का जरूरत पड़ने वाला है। किसके अंदर, tools for R DNA technology के अंदर हमें बहुत सारी चीजों का यूज लगेगा। पहली बात क्या है, एंजाइम्स है, वेक्टर है एंड होस्ट, तीन चीजें हमें इसमें लगने वाली हैं। What is that, enzyme, vector and host. Enzyme, vector and host. इसके अंदर बेटा ये तीन क्या है, तीन इसके अंदर टूल्स हैं जो उसके अंदर लगने वाले हैं। एंजाइम्स कौन कौन से हैं, पहला एंजाइम है restriction endonucleases, restriction endonucleases, restriction एंडोन्यूक्लियसेस, ठीक है, लाइगेज, लाइगेज जो चिपकाने के काम आएंगे, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो काटने के काम आएंगे, और तीसरा क्या है, पॉलीमरेज जो उनको बढ़ाने के काम आएंगे, पॉलीमरेज। वेक्टर्स की बात करोगे यार, बहुत सारे इसमें वेक्टर्स हैं, जैसे कि आप लोग पढ़ोगे प्लाज्मिड के बारे में। प्लाज्मिड क्या होता है? प्लांट के अंदर आप देखोगे एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनीफेरेसिस, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनी ट्यूमनीफेरस, ठीक है। और होस्ट तो यार जिसके अंदर आपको डालना है वो होस्ट कोई भी हो सकता है, प्लांट हो सकता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकता है, एनिमल्स हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है जिसके अंदर आपको ये इंसर्ट करने हैं। तो एक एक करके बात करेंगे। पहली बात करते हैं हम किसकी, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। बेटा किसकी, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की बात करते हैं। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स क्या होते हैं? रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स आप इसमें पढ़ोगे दो तरीके के होते हैं। एक होता है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस, दूसरा होता है रिस्ट्रिक्शन एक्टोन्यूक्लियस। रिस्ट्रिक्शन एक होता है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस और दूसरा होता है रिस्ट्रिक्शन एक्टोन्यूक्लियसेस। यानी कि जो एंजाइम जो एंजाइम बाहर कट करेंगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सोन्यूक्लियसेस, और जो अंदर की तरफ कट करेंगे उनको बोलेंगे एंडोन्यूक्लियसेस। देखो समझेंगे इस बात को, restriction exo nucleases and restriction endonucleases. Restriction endonuclease के बेटा अगर आप लोग बात करोगे, मानो ये ये क्या है, ये ऐसे डीएनए होता है, फॉर एग्जाम्पल ऐसे ही डीएनए डबल सर डबल हेलिकल होता है। तो अगर आपने इसको यहाँ से बीच से ऐसे यहाँ से कट किया, कहाँ से, अगर आपको ये बीच से कट हो रहा है, बीच से, तो ये क्या है, ये है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। और अगर ये कोने से कट हो रहा है, किससे, अगर ये ऐसा है, अगर हम इसको कोने से कट कर रहे हैं तो ये कौन सा है, ये है रिस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लियसेस। अब आपको पता है ये ऐसा डीएनए होता है, इसके ऊपर बहुत सारे सीक्वेंसेस लगे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप <clears throat> मतलब अभी आप आगे देखोगे बताती हूँ उसमें, ठीक है। एंडोन्यूक्लियसेस अंदर से कट करते हैं, एक्सोन्यूक्लियसेस बाहर से कट करते हैं। ये केवल और केवल कितने बेस पेयर तक कट कर सकते हैं, four to eight base pair तक ही कट कर सकते हैं, ठीक है। और ये कौन से, और ये कहाँ पे कट लगाते हैं, जहाँ पे पैलिंड्रोमिक साइट्स होती है। अब आप बोलोगे मैडम ये पैलिंड्रोमिक नया वर्ड ले आए फिर से आप, ये पैलिंड्रोमिक साइट्स क्या होती हैं?
पहला ये समझ में आ गया कि ये four to eight base pair तक ही कट करती है। ये पैलिंड्रोमिक साइट्स होती है जहाँ पे कट लगाती है। पैलिंड्रोमिक साइट्स वो साइट्स होती हैं बेटा जिस वर्ड को आप लेफ्ट टू राइट पढ़ लो, राइट टू लेफ्ट पढ़ लो, एक ही तरीके से दिखती हैं। फॉर एग्जाम्पल मॉम हो गया, इसको ऐसे लिख लो या फिर ऐसे लिख लो, बात एक ही है, ठीक है। और मलयालम, मलयालम लिख लो, इसको ऐसे लिख लो, ऐसे लिख लो। नितिन वर्ड है, इसको ऐसे लिख लो, ऐसे लिख लो। आजकल वाव वर्ड भी बहुत चल रहा है, इसको ऐसे लिख लो, ऐसे लिख लो। ये सारे वर्ड कैसे हैं? पैलिंड्रोमिक साइट्स है, यानी कि ये हमेशा रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कैंची के काम करते हैं, सीजर की तरह काम करते हैं। और इस चैप्टर के अंदर हम केवल एंडोन्यूक्लियसेस ही पढ़ने वाले हैं, एक्सोन्यूक्लियसेस हम लोग नहीं पढ़ने वाले। केवल और केवल क्या पढ़ने वाले हैं? सिर्फ और सिर्फ हम लोग एंडोन्यूक्लियसेस के बारे में ही देखेंगे। I hope सबको इतना समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं कि रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस भी दो टाइप के आप लोग इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले, यानी कि types of restriction endonucleases, types of restriction endonucleases, ये भी आप लोग दो टाइप के इसके अंदर पढ़ोगे। कौन कौन से हैं? पहला है ई कोराई वन, पहला कौन सा है? ई कोराई वन। दूसरा है स्मा वन, स्मा वन फर्स्ट, ये रोमन होता है, है ना। अभी देखेंगे क्या है, ई कोराई रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है जो कि डीएनए के लाइन को यानी कि बेस पेयर को अंदर से कट करता है। और कहाँ पे कट कर रहे हैं ये लोग? वहां पे कट कर रहे हैं जहाँ पे पैलिंड्रोमिक साइट्स होती है। क्या होती है? पैलिंड्रोमिक साइट्स होती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई पैलिंड्रोमिक साइट्स है G A G A A T T C, तो ये भी हो जाएगा C T T A A G, ठीक है। ये कितनी है? Five dash two three dash है, ये है three dash two five dash. E coli हमेशा सेंटर से कभी कट नहीं करती, सेंटर से थोड़ी सी दूर कट करेगी। मानो उसको कट तो यहाँ करना चाहिए था, बट इसने थोड़ा सा दूर कट करा और उसने कहाँ पे कट कर दिया? उसने यहाँ पे, यहाँ पे कट लगाया। कहाँ पे? यहाँ पे, और यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे ऐसे इसने ऐसे टेढ़ा करके जेड बनाते हुए इसने कट लगाया। यानी कि कट के बाद ये कैसे दिखेंगे? ये कुछ कुछ ऐसे दिखने लग जाएंगे, जी सी टी टी ए, यानी कि ऐसे। और ये देखो ये ऐसे टेढ़े मेढ़े कट इसने लगाए, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? Sticky ends. अब देखो ये एकदम रेडी है कि यहाँ पे कोई नया जीन आए और एकदम से चिपक जाए। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इनको हम लोग बोलते हैं स्टिकी एंड्स या फिर कोहेसिव एंड्स, स्टिकी या कोहेसिव एंड्स।
अगर आप इसमें फर्स्ट की बात करोगे तो इसमें क्या है, इसमें मानो सीक्वेंस है five dash two three dash, sequence हम क्या लेंगे, C C C G G G G G G C C C, ठीक है। ये हमेशा हमेशा बीच में से काटेगा, यानी कि कहाँ पे कट लगाएगा, ये लगाएगा यहाँ पे कट, एकदम शार्प एंड शार्प कट्स लगाएगा, ठीक है। तो इसको कटने के बाद ये कैसे दिखेंगे, कुछ कुछ ऐसे दिखेंगे, सी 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 जी जी जी, एकदम ऐसे कट लगाएगा। इन कट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लंट या फिर फ्लश एंड्स, ब्लंट एंड्स या फिर फ्लशी एंड्स। ये कुछ रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस है जिसको अगर ई कोलाई से काटेंगे तो ऐसा कट लगाएगा, स्टिकी एंड कोहेसिव एंड्स देगा, स्मै से लगाएँगे तो ये ऐसे कट देगा, यानी कि ब्लंट्स, या फिर हम इसको बोलेंगे कौन से कट्स, <coughs> फ्लश एंड्स। सभी को क्लियर है इतनी बात? I hope यार कि तुम में से मुझे पता है उस चैप्टर को बहुत लोगों ने अभी तक नहीं समझ में आया है, रट्टा देके देख रहे हो, लेकिन I hope कि मैं इस चैप्टर को आप लोगों को ऐसे समझाऊं कि यार आप बोलोगे इतना इजी चैप्टर था यार, हम अब तक समझ क्यों नहीं पा रहे थे इसको। तो देखो हमने बात कर ली रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के, जिसमें हमने ई कोराई और इसमें फर्स्ट के बारे में देखा। अब बेटा अभी आपने देखा कि ई कोराई फर्स्ट एंड स्मै फर्स्ट, तो इनके बेटा नेमिंग कैसे करी गई, ये इतने अजीब अजीब से नाम सुनने में क्यों है, ई कोराई फर्स्ट स्मै फर्स्ट। आप जैसा इजी सा भी सा भी तो नेम हो सकता था, नितिन, आयुषी, ऐसे प्यारे प्यारे से भी तो नेम हो सकते थे। इनकी कोई ना कोई वजह है, है ना, यानी कि इनकी नामकरण करा, करा गया है, जैसे कि आप सभी का नामकरण होता है ना, पंडित जी करते हैं, ऐसे ही इन सब का क्या करा गया बेटा, नामकरण करा गया, यानी कि naming of restriction endonucleases, naming of restriction endonucleases, कैसे इनका नामकरण करा गया। जैसे कि अभी तक आपने देखा कि ई कोराई फर्स्ट के बारे में बेटा, किसके बारे में देखा अभी तक आपने देखा ई कोराई फर्स्ट, तो ई कोराई को आप लोग कैसे देखते हो, E coli first, E coli, ये सॉरी कैपिटल आता है, ई कोराई फर्स्ट। आप बेटा ई कोराई फर्स्ट की बातें करोगे तो इसमें ई क्या है, इसमें ई आपको याद रखना है, ये हमेशा इसके जीनस को स्पेसिफाई करता है। किसके बेटा, जीनस को। को की बात करोगे, को स्पीसीज को दर्शाता है कि किस स्पीसीज से बिलोंग करता है। आर की बात करेंगे, ये इसका स्ट्रेन है, कौन सा स्ट्रेन है, है ना, उसका स्ट्रेन को दर्शाता है। और फर्स्ट की बात करोगे यानी कि ये वो ऑर्डर है जिस ऑर्डर में इसको ढूंढा गया है, इस ऑर्डर में इसको आइसोलेट किया गया था, यानी कि order in which it is isolated, it is isolated.
क्लियर? तो ई से इसमें आप लोग देख पा रहे हो ये जीनस को दर्शाएगा, बीच वाला वर्ड स्पीसीज को, देन स्ट्रेन, और ये उसका ऑर्डर है कि जिस ऑर्डर में इसको आइसोलेट करा गया था। ठीक है, याद रखेंगे कि जितने भी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस है ना, जो कि किसका काम कर रहे हैं बेटा, एक सिजर का ही तो काम कर रहे हैं। किसका? सिजर का, यानी कि कैंची की तरह से काम कर रहे हैं। किसकी तरह? कैंची की तरीके से काम करते हैं काटने का। ये हमेशा प्रोकैरियोटिक सेल्स में से ही निकाले जाते हैं बच्चा। किसमें से? प्रोकैरियोटिक। इनका एक्सट्रैक्शन की बेटा बात करेंगे तो ये हमेशा प्रोकैरियोटिक सेल से निकाले जाते हैं, याद रखेंगे प्रोकैरियोटिक सेल। यूकैरियोट्स में ये बहुत कम निकाले जाते हैं, मोस्टली ये लोग किससे निकाले जाते हैं? <coughs> प्रोकैरियोटिक से। तो इसका नेमिंग जितने भी हैं, कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि कैसे कैसे इसकी नेमिंग है, ई क्या दर्शाता है, को क्या दर्शाता है, तो आपको ये सब कुछ याद रखना है। एक चीज और, अभी तक वर्ल्ड के अंदर, पूरे वर्ल्ड के अंदर बेटा इसकी 900 स्पीसीज यानी कि 900 restriction endonucleases have been extracted, have extracted, have been extracted, और जिसमें से केवल, जिसमें से मैक्सिमम अगर आप बात करोगे तो 230 तो सिर्फ एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम बैक्टीरिया है। किसमें से निकाले गए? Extracted from bacteria. क्लियर? याद रखोगे ये वाली बात। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसिस का क्या काम है? कट करना किसी भी डीएनए को, यानी कि हमें अपना फॉरेन जीन निकाल कर किसमें डालना है? होस्ट के अंदर डालना है। डालेगा कौन? वेक्टर। इसका क्या काम है? अगर कोई भी फॉर एग्जाम्पल ये कोई भी जीएनए, डीएनए है, इसका हमें पर्टिकुलर सीक्वेंस चाहिए तो बेटा इसको कैंची की तरीके से यहाँ कट लगाएगा, यहाँ कट लगाएगा, यहाँ कट लगाएगा। डिपेंड करता है हम कौन सा रिस्ट्रिक्शन एंजाइम या रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसिस कौन सा यूज कर रहे हैं। ठीक है, इसका काम कैसा करता है ये बेटा? काम ऐसे करता है कि पहले तो ना ये पूरे, ये पूरे जितना भी बहुत लंबे डीएनए सीक्वेंस होता है उसको पूरे को ना स्कैन करता है, पढ़ता है कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा जीन लगे हुए हैं, कौन कौन से सीक्वेंसिंग हो रखी है। फिर एट अ पर्टिकुलर स्टेज उसको क्या कैंची से कट कर देता है। फिर बात आती है, फिर काम कौन करता है? लाइगेज। लाइगेज यानी कि फेविकॉल है जो कि किसकी तरह काम करेगा? चिपकाने का उनसे काम करवाया जाएगा। ठीक है, चिपकाने का उनसे बेटा क्या काम करवाया जाएगा। तो अब बात करते हैं किसकी?
यानी कि हमने रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसिस से देखा, इसी सीक्वेंस में तो हम लोग पढ़ रहे हैं कि कोई भी डीएनए है उसको कट करने के काम आएगा। फिर सेकंड बात, काम किसका आएगा? लाइगेज का। लाइगेज एक वो एंजाइम्स होते हैं जो कि आपको याद रखना है फेविकॉल या फिर स्टिक करने का काम करते हैं, स्टिक। मानो ये वाला सीक्वेंस कट गया, अब इसको बेटा कहीं पे चिपकाएगा भी तो, है ना, इसको कहीं पे चिपकाना भी तो पड़ेगा। ये कौन करेगा? लाइगेज एंजाइम करेगा और डीएनए। और फिर तीसरा कौन से एंजाइम की बारी आएगी? तीसरे एंजाइम का कौन है? वो है डीएनए पॉलीमरेज। फिर इसमें क्या ऐड कर देंगे हम लोग? DNA polymerase. DNA polymerase बेटा क्या करता है? वो ऐड कर देता है इसके अंदर डीएनटीपीज, डीएनटीपीज। तो ये तीन चीजें हैं, यानी कि अब हमने एंजाइम्स की बात कर ली, हमारे एंजाइम्स का कंप्लीट हुआ। सेकेंड हम पढ़ते हैं वेक्टर के बारे में। अब हम उसके बारे में देखेंगे जो मैंने आपको बताया था कि जो एक जगह से दूसरी जगह पर अब डिजायर्ड जीन को लेकर जाएगा। जैसे कि जोमैटो वाले भैया हैं, जोमैटो वाले भैया का क्या काम होता है कि रेस्टोरेंट से खाना लाते हैं और आपके घर पे डिलीवर कर देते हैं। तो यहाँ पे जो जोमैटो वाले भैया हैं वो एज अ वेक्टर की तरह बेटा काम करते हैं। बेटा देखो क्लास के ना एंड तक जुड़े रहना है, क्योंकि जब जैसे ही मैं आपको चैप्टर कर, कंप्लीट करवा दूँगी, मैं सारे के सारे इससे रिलेटेड, इस टॉपिक से, इस चैप्टर से जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनते हैं जो कि हेल्पफुल रहने वाले हैं आपके CUET के लिए, वो हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, तो मेरा मेन एम ये है कि मैं पहले आपको चैप्टर समझा दूँ। अभी तक कुछ लोग भूल गए होंगे या कुछ लोगों को बहुत सारा डाउट्स होगा, तो वो सब भी हम लोग क्लियर करते हुए चले, इसलिए एंड तक क्लास तक जुड़े रहना है। ऐसा नहीं है कि ये सब सुन के भाग गए, क्वेश्चंस का भी एंड में प्रैक्टिस होगा। क्लियर? क्लियर? अब देखो सारे हमने एंजाइम्स के बारे में डिस्कस कर लिया। Now we will talk about vectors. Vectors क्या होते हैं? इतना तो आप सभी तक को बेटा समझ में आ गया है। वेक्टर कौन होते हैं? वेक्टर होते हैं जो कि बायोटेक्नोलॉजी के अंदर हम बात करेंगे, जो कि डिजायर्ड जीन को, किसको बेटा? डिजायर्ड जीन को, desired gene transfer into host, into host, into host through, through vector, through vector. अब हम इसके अंदर कौन सा वेक्टर ले रहे हैं जो एक जगह पे दूसरे डिजायर्ड जीन को लेकर जाएगा? हम ले रहे हैं प्लाज्मिड को। बेटा किसको हम ले रहे हैं? प्लाज्मिड को। प्लाज्मिड क्या होता है? What is plasmid?
वेरी इंपॉर्टेंट यार, इससे हमेशा क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये प्लाज्मिड के बारे में जानना। बेटा प्लाज्मिड की बात करोगे, ये एक ऑटोनॉमस रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर है, यानी कि अगर इसके अंदर कोई भी डीएनए ऐड हो जाएगा ना तो अपने आप रेप्लिकेशन बनाना चालू कर देगा, हाई नंबर ऑफ कॉपीज बनाना चालू करेगा। ये जो प्लाज्मिड है ये सर्कुलर होता है, डबल स्ट्रैंडेड इसके अंदर डीएनए होता है, ऑटोसोमल रेप्लिकेटिंग प्रॉपर्टीज होती हैं इसके अंदर, ठीक है। <clears throat> क्या क्या है लिख लो भाई, जिसने भी नहीं लिखा, मैं लिख लिख के इसलिए समझा रही हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चों को, यानी कि मुझे लगता है एटी टू नाइन्टी परसेंट बच्चों को मैं सीधा पीपीटी दिखा देती ना, कुछ लिखा लिखा है तो वो नहीं समझ में आता। एक एक चीज़ों को मैं इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपके दिमाग में लॉन्ग टर्म के लिए चले जाए। समझ में आ रही है बात? ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर, ये क्या है बेटा? ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर है, रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर। इसके पास क्या क्या मौजूद है? इसके पास बहुत सारे, तो ये सर्कुलर होता है शेप में और इसके पास डबल स्ट्रैंडेड डीएनए भी मौजूद है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए भी मौजूद होता है। किसके पास बेटा? प्लाज्मिड के पास। अगर हम कोई भी बेटा प्लाज्मिड को देख रहे हैं तो उस प्लाज्मिड के पास तीन चीजें होने चाहिए। अगर ये तीनों चीजें उसके पास हैं तो आप समझ सकते हो कि ये एक परफेक्ट प्लाज्मिड है, ये एक परफेक्ट ऐसा वेक्टर है जो जिसमें हम पूरा बिलीव कर सकते हैं कि हाँ ये लेकर जा सकता है हमारा डिजायर्ड डीएनए टू होस्ट। वो कौन कौन सी चीजें हैं जो एक प्लाज्मिड के अंदर होनी चाहिए? वो है पहला ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन बेटा, क्या? Origin of replication. ओराई, बिग बॉस वाला ओराई नहीं है ये, ये बिग बॉस वाला ओराई मत समझना, ये है ओराई। ओराई की full form origin of replication, origin of replication, origin of replication. मानो ये एक प्लाज्मिड है, इसमें एक छोटा सा पार्ट किसका होता है? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन का, ओराई का। इसका काम क्या है? मल्टीपल नंबर ऑफ कॉपीज बनाना डिजायर्ड जीन का, ठीक है। फुल फॉर्म पता चल गई, हाई नंबर ऑफ कॉपीज बनाता है ये बेटा, क्या? High number of copies, high number of copies बना सकता है। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है और लिंक करता है फॉरेन जीन को। फॉरेन जीन यहाँ पे कौन सा है? डिजायर्ड जीन है, वो ईटिंग हेल्दी वाला जीन जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। यानी कि ये लिंक करता है किसको? फॉरेन जीन को, लिंक फॉरेन जीन।
फॉरेन जीन को बेटा ये लिंक कर लेगा क्या? ओराई। क्लियर? नेक्स्ट चीज जो इसके पास होनी चाहिए वो क्या होती है? सेलेक्टेबल मार्कर। क्या बेटा? सेलेक्टेबल मार्कर इसके पास होना चाहिए। पहला ओराई होना चाहिए, सेकंड इसके पास होना चाहिए सेलेक्टेबल मार्कर। देखो सेलेक्टेबल मार्कर का क्या काम है? सेलेक्टेबल मार्कर आप इसका फंक्शन समझ लोगे, आप लोग खुद लिख सकते हो। सेलेक्टेबल मार्कर यानी कि एक बात बताओ, ये क्या था? ये प्लाज्मिड है, हमने यहाँ पर इसको क्या लगा दिया? हमने यहाँ पे लगा दिया अपना डिजायर्ड जीन, ठीक है। और इसकी अब हम मल्टीपल कॉपीज बनाने के लिए रेडी है, तभी तो मल्टीपल कॉपीज बनाएगा जब इसमें डिजायर्ड जीन लग जाएगा। लेकिन बेटा एक बात बताओ, ये सारे के सारे ना एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट एक्सपेरिमेंट में अगर हमने ये डाला तो हमने सौ सेल बनाए तो सौ सेल के अंदर डिजायर्ड जीन लग जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। अगर हम सौ सेल बनाना चाहते हैं उसमें केवल और केवल मानो तीस या चालीस सेल्स के अंदर ही ये डिजायर्ड जीन जो हमें चाहिए वो लगेगा। तो हम ये कैसे पहचानेंगे कि ये वाला, कि इसमें से कुछ सेल तो वो हैं जिनके अंदर डिजायर्ड जीन क्या नहीं लगा है और जिनके अंदर डिजायर्ड जीन, डिजायर्ड जो हमें फ्रेगमेंट चाहिए वो लग चुका है, ये कैसे पहचानेंगे? ये हम पहचानेंगे बेटा इन सेलेक्टेबल मार्कर से। हमारे डिजायर्ड जीन, जीन प्लाज्मिड के अंदर फिट हुआ है कि नहीं हुआ है, ये हम लोग सेलेक्टेबल मार्कर से ही पहचानते हैं। क्यों? क्योंकि इसके पास बहुत सारे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होते हैं, अभी मैं बताऊंगी, है ना, बहुत सारे इसके पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होते हैं। <clears throat> जैसे कि यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा एम्पिसिलिन, यहाँ पे होगा टेट्रासाइक्लिन। अगर मानो एक डिजायर्ड जीन है बेटा, अगर एक डिजायर्ड जीन है, अगर उसको यहाँ पर लगेगा तो इस वाले रेजिस्टेंस जीन को यहाँ से हटना पड़ेगा ना, एक जीन को वो हटाएगा तभी तो वो दूसरी की जीन पे जाके बैठेगा, है ना। <clears throat> मानो अगर इसने ये वाला जीन को हटा दिया जो कि इसको टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस बनाता था, तो अब हम इस सेल को टेट्रासाइक्लिन के अंदर डाल देंगे। अगर जो मर गए तो हमें पता चल जाएगा उसके अंदर जीन लग चुके हैं, क्योंकि अब वो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस नहीं रहा। अगर ये सेल सर्वाइव हो गए तो हमें पता चल जाएगा क्या कि इसके अंदर जीन नहीं जुड़ा है। तो ये इसका काम क्या होता है, सेलेक्टेबल मार्कर का यही काम होता है कि वो पहचानता है कि कौन सा सेल रिकॉम्बिनेंट बना है, कौन सा सेल नॉन रिकॉम्बिनेंट बना है। To identify, identify between recombinant and non recombinant cell, recombinant and non recombinant cells and non recombinant cells. Clear?
एक सेकेंड रुको बेटा। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट इसके अंदर चीज मैंने आपको क्या बताई, एक और ओराई होना चाहिए, सेलेक्टेबल मार्कर होना चाहिए, तीसरा होना चाहिए बेटा इसके अंदर क्लोनिंग साइट्स। किसी भी प्लाज्मिड के अंदर क्लोनिंग साइट्स होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लोनिंग मतलब क्या होता है आप सभी को पता है, अपनी एग्जैक्ट कॉपीज बनाना without any change in the gene. Exact copies बनाना, जैसी मैं दिखती हूँ वैसी एकदम से एग्जैक्ट कॉपी बना दी, यानी कि हम बिना किसी जीन के चेंज करें क्या क्या कर रहे हैं, क्लोनिंग कर रहे हैं, तो उसके पास ऐसी क्या होनी चाहिए, क्लोनिंग साइट्स होनी चाहिए, ताकि अच्छे से हमें पता चल जाए क्लोनिंग हुई है कि नहीं हुई है। तो ये तीन चीज होनी चाहिए, क्लोनिंग साइट्स हो गया, याद रखना है, ओराई हो गया एंड सेलेक्टेबल मार्कर। किसी भी, किसी भी वेक्टर के अंदर बेटा ये सारी की सारी चीजें होनी चाहिए, वरना हमें कैसे पता चलेगा, वरना हमें कैसे पता चलेगा कि वो बढ़िया तरीके से प्लाज्मिड है या फिर नहीं है, ठीक है। अब देखो ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्लाज्मिड ही डिजायर्ड जीन को होस्ट में डालने का काम करता है, ऐसे बहुत सारी और भी चीजें हम लोगों ने डिस्कवर कर रखी है जो कि एज अ वेक्टर की तरह काम करती है बेटा। किसकी तरह? एज अ वेक्टर की तरह काम करेगी। फॉर एग्जाम्पल और कौन-कौन सी अदर्स चीजें हैं, जैसे कि बैक्टीरियोफेज, जैसे कि बेटा कौन है, बैक्टीरियोफेज है, ये भी एज अ वेक्टर की तरह ही काम करते हैं, बैक्टीरियोफेज, ठीक है। और कौन-कौन से हैं बेटा, प्लाज्मिड हो गया, ऐसे उसकी तरह एक और होता है कॉस्मिड होता है, कॉस्मिड। प्लांट्स के अंदर अगर आप देखोगे तो एग्रोबैक्टीरियम, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनीफेसिस, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनीफेसिस, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर होता है टी प्लाज्मिड, टी प्लाज्मिड जो कि एज अ वेक्टर की तरह काम करता है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आप हायर स्टडीज में जाओगे तो आप पढ़ोगे वेक्टर्स हमने कैसे कैसे बना रखे हैं। क्लियर एवरीवन?
अब देखो, अगर आपसे देखो ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार सीयूटी में, मतलब बहुत बार क्या एक, एक ही बार पेपर हुआ है अभी तक तो, है ना, लेकिन पूछने की कोई भी पॉसिबिलिटीज हमें नहीं छोड़नी है, ठीक है। ये वाला आपके एनसीईआरटी के अंदर भी लिखा हुआ है और एनसीईआरटी की तो कोई भी चीज बेटा छोड़नी नहीं है कि प्लांट्स के अंदर हम कौन से वेक्टर्स का काम उसको यूज करते हैं, वेक्टर्स फॉर प्लांट्स। अगर आपसे बेटा ये वाला चीज पूछ लिया तो आप क्या बोलोगे बेटा, कौन सी चीज यूज करती है? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनी फेसेस हमेशा प्लांट्स के अंदर जीन्स को ट्रांसफर करने के काम आता है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनी फेसेस, ट्यूमनी फेसेस। इसके पास बेटा क्या होता है, इसके पास होता है टी प्लाज्मिड। इन्होंने ये देखा था कि एक सेल है, उस सेल के अंदर क्या है, एक प्लाज्मिड मौजूद है और ये प्लाज्मिड के पास क्या है, एक टी प्लाज्मिड नाम का मौजूद है, टी प्लाज्मिड। ये जो टी प्लाज्मिड है ये अगर किसी भी सेल के अंदर, ये बैक्टीरिया है और ये कौन सा बैक्टीरिया है, हम्म अभी मेरे को, हाँ, तो ये बेटा देखो एक ये बैक्टीरिया है, उसका ये सेल है, इसके अंदर टी प्लाज्मिड है, ठीक है। अगर ये किसी भी ट्री के अंदर इन्फेक्ट करता है, मानो इस ट्री के अंदर ये घुस गया तो इसके अंदर क्या, इसके अंदर ट्यूमर का कॉज करता है, क्या ट्यूमर जैसी बीमारियाँ, ट्यूमर्स बनने लग जाते हैं इसके अंदर, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैरवॉन गैस डिजीजेस, ऐसा ही कुछ है इसका नाम, हाँ। तो इसी को हमने साइंटिस्ट ने देखा कि यार ये तो बहुत जल्दी से रेप्लिकेट करता है, इसका प्लाज्मिड तो बहुत अच्छा है, बहुत जल्दी से नंबर ऑफ कॉपीज बनाता है और बहुत इजीली क्या ट्रांसफर कर देता है। तो साइंटिस्ट ने सोचा इसका जो ये वाला जीन है ना, जो उसका बीमारियाँ कॉज करता है, इसको हम लोग <clears throat> निकाल देंगे और जो भी हमारा डिजायर्ड जीन होगा, जो भी हमारा क्या बेटा, हमारा डिजायर्ड जीन होगा, उसको इसकी जगह लाके क्यों ना यूज करते हैं as a vector, use as a vector. तो याद रखेंगे ये चीज, यूज एज अ वेक्टर कौन होता है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनीफेसिस के अंदर से इसका टी प्लाज्मिड जो कि बीमारियों को कॉज करता है उसको बेटा हम लोग निकाल देते हैं। एनिमल्स की बात करेंगे कि एनिमल्स में कौन वेक्टर की तरह काम करता है, एनिमल्स, एनिमल्स के अंदर बेटा हमेशा रेट्रोवायरस, मोस्टली जितने भी मैक्सिमम सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट है जिसमें जीन का ट्रांसफर हुआ है वो किससे हुआ है, रेट्रोवायरस से हुआ है। एनिमल्स के अंदर कौन करेंगे, रेट्रोवायरस, रेट्रोवायरस, ठीक है। जैसे कि आपने एचआईवी में देखा था कितनी जल्दी ह्यूमन को इन्फेक्ट कर देता है एड्स के अंदर, ठीक है। और ये जो जितने भी एनिमल्स के अंदर यूज होने वाले वेक्टर्स हैं वो प्रोकैरियोट से भी निकाल लेते हैं हम लोग और यूकैरियोट से भी निकाल सकते हैं, prokaryotes as well as eukaryotes.
क्लियर होती चल रही है ना बातें भाई? हर चीज को बेटा लिंक करके पढ़ोगे तो कभी भी नहीं भूलोगे, ठीक है। लिंक करके पढ़ना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। अब देखो, अब हमने सारे के सारे टूल्स पढ़ लिए कि क्यों क्या क्या टूल्स लगेंगे डीएनए को कट करने में, चिपकाने में, ट्रांसफर करने में, तीनों चीजें पढ़ ली। अब देखते हैं इसका पूरा प्रोसेस, यानी कि हमारे पास टूल्स आ गए, हमें पता है कि ये ये हमें करना है, जीन निकालना है, डिजायर जो हमें डिजायर्ड जीन है उसको वेक्टर के अंदर डालना है, और वेक्टर के अंदर डालने के बाद हमें उसको क्या ट्रांसफर कर देना है होस्ट के अंदर। तो इसलिए सबसे पहला जो स्टेप है वो क्या है, हमें आइसोलेशन करना पड़ता है डीएनए का। फॉर एग्जाम्पल मानो ये एक सेल है बेटा, क्या ये एक सेल है और इसके अंदर पड़ा है हमारा डिजायर्ड जीन। ये क्या है, ये हमारा डिजायर्ड जीन है बेटा, दैट इज डिजायर्ड जीन। तो पहले तो हमें निकालना पड़ेगा ना, इसके अंदर से हमें इसको निकालना पड़ेगा, तभी तो हम इसको वेक्टर के अंदर डालेंगे। तो पहला स्टेप क्या है, इसके अंदर हमने टूल्स पढ़ लिया, अभी अगला स्टेप चालू हो गया कैसे इसका पूरा प्रोसेस है। प्रिंसिपल्स देख लिए, टूल्स देख लिए, नाउ प्रोसेस, ठीक है, प्रोसेस। तो हमें अब ये वाला अपना डिजायर्ड जीन कैसे निकालेंगे, इसमें आइसोलेशन ऑफ जीन कैसे करेंगे, आइसोलेशन ऑफ जीन। बेटा अगर आप आइसोलेशन ऑफ जीन की बात करोगे तो इसके अंदर तो पहले आपको जो इसकी सेल मेम्ब्रेन है, अगर प्लांट सेल के अंदर से निकालना है तो सेल वॉल आ जाएगी, तो हमें पहले उसका तो लाइसिस करना पड़ेगा ना। उसका लाइसिस कैसे करेंगे, अगर प्लांट सेल है, फॉर एग्जांपल अगर ये प्लांट सेल होता तो प्लांट सेल के ऊपर क्या है, सेलुलोज की बनी हुई है, हम इसमें क्या डालेंगे, सेलुलेसेस। क्या डालेंगे पहले, सेलुलेसेस डालेंगे, ठीक है। अगर ये मानो अगर ये फंजाई की बनी है तो हम इसके अंदर काइटिनेजेस डालेंगे। अगर ये फंजाई की है, फंजाई का सेल है तो क्या डालेंगे इसके अंदर, काइटिनेजेस। बैक्टीरिया का है, बैक्टीरिया में क्या डालेंगे, लाइजोजाइम्स, लाइजोजाइम्स, ठीक है। तो जिसकी भी है उसको हम इसमें डालना पड़ेगा। फिर अंदर इसकी क्या है, प्रोटीन्स है, ये किसकी बनी हुई है, प्रोटीन की। तो हमें इसको तोड़ने के लिए क्या, प्रोटीन को तोड़ने के लिए प्रोटीएसेस डालना पड़ेगा। प्रोटीन्स को तोड़ने के लिए क्या, प्रोटीएसेस डालना पड़ेगा। और अगर इसके अंदर आरएनए हुआ, अगर इसके अंदर आरएनए हुआ तो हमें आरएनएसेस डालना पड़ेगा। यानी कि हमें जो भी ब्रेक करना है उसका हमें पहले तो एंजाइम ही तो डालना पड़ेगा। आरएनए है तो हमें क्या, आरएनएसेस डालना पड़ेगा। क्लियर, क्लियर बात।
फिर जब ये, जब इसके अंदर से हमने मानो ये पूरा का पूरा, ऐसा तो नहीं है हम पर्टिकुलर एक जीन निकालेंगे, हमें पूरा इसमें से डीएनए का स्ट्रैंड ही निकाल पाएँगे। हमने एक्सट्रैक्शन कर लिया इस डीएनए का स्ट्रैंड का, आइसोलेशन हो गया किसका, जीन का। अब सेकेंड पॉइंट, हमें अपना पर्टिकुलर जीन चाहिए जो हमें चाहिए, पूरा तो डीएनए हमें नहीं चाहिए था, यानी कि अब हम इसमें से क्या डिजायर्ड जीन को निकालेंगे, इसमें कट लगाना चालू करेंगे, यानी कि क्या है नेक्स्ट स्टेप, फ्रेगमेंटेशन करेंगे इसका बेटा। Second step is fragmentation, fragmentation of DNA. ये डीएनए हमने एक्सट्रैक्ट किया और अब हम इसमें से लाइगेज की मदद से क्या इसमें कट लगाएँगे। एक कट यहाँ लगा, एक कट यहाँ लगा और एक कट ये पूरा बचा। इससे क्या हो गया, इसका फ्रेगमेंटेशन हो गया डीएनए का। जब इसका बेटा फ्रेगमेंटेशन होगा फिर हमें इन्हें अलग-अलग सेपरेट भी तो करना पड़ेगा कि भाई ये वाला फ्रेगमेंट अलग हो जाए, ये वाला फ्रेगमेंट अलग हो जाए, ये वाला फ्रेगमेंट अलग हो जाए। Next step is separation of, next step is separation, separation of DNA fragments, DNA fragments. फिर इसका सेपरेशन करना पड़ेगा और इसके अंदर हम लोग एक टेक्निक का यूज करते हैं जिसके अंदर से ये छोटा छोटा सा डीएनए अच्छे से हम लोग सेपरेट आउट कर लेते हैं, that is PCR, polymerase chain reaction. ठीक है, उससे हम लोग क्या करेंगे, डीएनए के फ्रेगमेंट्स को बेटा क्या सेपरेट आउट कर लेंगे। क्या कर लेंगे, सेपरेट आउट। इसके अंदर कौन सी टेक्निक लगेगी, PCR, sorry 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 PCR नहीं लगेगी। और हमें सेपरेशन करना है डीएनए फ्रेगमेंट्स का, तो अब हमें एक टेक्निक यूज करनी पड़ेगी, that is poly, uh, that is electrogel phoresis. Electrogel phoresis का अब हमें यूज करना पड़ेगा बच्चा लोग। किसका, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोजेल फोरेसिस, इलेक्ट्रोजेल, सॉरी पता नहीं क्या हो गया, उल्टा लिख दिया मैंने, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। बेटा आप देखो हमारे जितने भी डीएनए फ्रेगमेंट्स थे ना, अब हम उनको सेपरेट आउट करना है कि छोटा कौन सा है, बड़ा कौन सा है, और मिडल मतलब साइज के अकॉर्डिंगली हमें उसको सेपरेट करना पड़ेगा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का। इसके अंदर बेटा क्या होता है, अगर आप इसके अंदर बात करोगे, इस पूरे इलेक्ट्रोजेल फोरेसिस के अंदर, ठीक है, इसके अंदर एक अगार सॉल्यूशन डाला जाता है। क्या बेटा, अगार सॉल्यूशन।
ये हट क्यों रहा है बार बार? अगार सॉल्यूशन, इसके अंदर हम लोग अगार का सॉल्यूशन डालते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? एग्रोज जेल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसी को हम लोग? एग्रोज जेल भी बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल चलो इसमें बनाते हैं। ये एक प्लेट है, ठीक है, ये एक बेटा क्या है, ये एक प्लेट है, इसके अंदर कुछ वेल्स मौजूद होते हैं, ऐसे ऐसे इसके अंदर क्या, ऐसे वेल्स मौजूद होते हैं, ठीक है। इसके अंदर बेटा कुछ ऐसे वेल्स मौजूद होते हैं और इस पूरे के अंदर क्या एग्रोज जेल सॉल्यूशन भरा होता है। एग्रोज जेल जो अगार से बनता है, किससे? अगार क्या है, क्या भरा हुआ है इसके अंदर? एग्रोज का जेल भरा होता है। हमने अभी जितने भी ये डीएनए के फ्रेगमेंट्स थे ना, ये हमने इसके अंदर डाल दिए। नाम दे देते हैं इसको ए बी सी डी, ठीक है। यहाँ पे हमने फ्रेगमेंट्स डाल दिए और देखो इलेक्ट्रो नाम आ रहा है, यानी कि अब इसको हमें इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करना पड़ेगा तभी तो ये चलेगा। ये ऊपर वाला जो पॉइंट है और नीचे वाला जो पॉइंट है इसको हम लोग किससे, इसको हम लोग इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर देंगे। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है बैटरी। ये नीचे वाला कौन सा पॉइंट है, नीचे वाला प्लस का पॉइंट है और ऊपर वाला किसका पॉइंट है, नेगेटिव का पॉइंट है। समझ रहे हो बात को? ये ऊपर वाला कौन सा है, ये है कैथोड और ये है एनोड। फिर जब हम इसको स्विच ऑन करेंगे तो यानी कि इस पूरे के अंदर क्या इलेक्ट्रिसिटी घूमने लग जाएगी। जब इसके अंदर बेटा इलेक्ट्रिसिटी घूमने लग जाएगी तो आप लोग देखोगे कि डीएनए कैसा चार्ज होता है। डीएनए बेटा नेगेटिव चार्ज होता है। ये आप I know, I hope कि सभी को पता होगा कि डीएनए के अंदर कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। तो डीएनए फ्रेगमेंट्स हमने कहाँ पर डाले, इसके अंदर डाले थे, यहाँ पर पड़े हुए हैं, यहाँ पर इन वेल्स के अंदर। और ये negative charge DNA towards positive यहाँ पर दौड़ने लग जाएँगे। तो जो देखो सबसे हल्का होता है वो क्या होता है, बड़ा ही हेल्दी होता है, बड़ा ही चुस्त होता है और वो एकदम से भागता है ना, तो ऐसे ही जो उसमें सबसे हल्का होगा वेट में वो सबसे नीचे सबसे ज्यादा जल्दी पास होगा। जो थोड़ा हैवी होगा वो छोटा होगा और मोटा होगा वो थोड़ा ऊपर ही रह जाएगा। और ऐसे ऐसे ये इसके ऐसे बैंड्स दिखने लग जाते हैं, ऐसे बैंड्स, ऐसे इसके बैंड्स दिखने लग जाते हैं किसके, डीएनए के। और आपको याद रखना है कि जितना ज्यादा शॉर्टर होगा फ्रेगमेंट वो उतना ही नियर होगा कैथोड के। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि आपको इनके सीक्वेंस में लगाना होता है। आपको याद रखना है कि जो शॉर्टर है, शॉर्टर है या फिर मैं बोल सकती हूँ जो लाइट वेट है वो नियरेस्ट होगा किसके, वेट है equals to nearest to cathode, anode, nearest to anode, ये याद रखना है। इससे भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नियरेस्ट टू एनोड, ठीक है। वो हमेशा बेटा क्या होगा, हमेशा नियरेस्ट रहेगा किसके, एनोड के। बेटा ये एनोड है और ये कैथोड है, कभी समझो, ठीक है। ये एनोड है और ये कैथोड है। इसके बेसिस पे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और अभी हम लोग क्वेश्चंस भी करेंगे। आप लोग देखोगे कि इससे कितने सारे क्वेश्चंस आ रखे हैं। अब जब ये डीएनए के फ्रेगमेंट्स निकल जाते हैं तो हम इन फ्रेगमेंट्स को क्या ऐसे ही, क्या ऐसे ही इन <coughs> विजिबल रेस के अंदर देख सकते हो क्या यार? बिल्कुल नहीं देख सकते बेटा जी, बिल्कुल भी ये विजिबल रेस के अंदर ये डीएनए फ्रेगमेंट्स बिल्कुल भी नहीं दिखते। इनको अब हमें देखना पड़ेगा किसमें, इसको पहले तो रंग डालना पड़ेगा। इतने सतरंगी नहीं होते जितने आपको दिखते हैं। इनके अंदर पहले आप लोगों को रंग डालना पड़ेगा, फिर रंग डालने के बाद इनको अंडर यूवी लाइट देखा जाता है। और कौन सा रंग डालेंगे, इथिडियम ब्रोमाइड का। अब इसको अंदर अगला स्टेप कौन सा है इसका, स्टेनिंग करेंगे इसको बेटा, इसके अंदर कलर डालना पड़ेगा देखने के लिए, स्टेनिंग। स्टेनिंग कैसे करेंगे, इसके अंदर एडिशन करेंगे किसका, इथिडियम ब्रोमाइड का। Addition of ethidium bromide, ethidium bromide का इसके अंदर एडिशन करना पड़ेगा, तभी तो ये चमकेगा, है ना बेटा जी। ऐसे नहीं दिखता, उसके ऊपर कलर डालना पड़ेगा और ये विजिबल रेस के अंदर नहीं दिखता है। पहले ही क्लियर लिख रही हूँ, विजिबल रेस के अंदर नहीं दिखेगा। इसको हमको किसके अंदर देखना पड़ेगा, under, under UV rays, under UV rays. इसको हम जब देखेंगे डाल के तो ये बेटा ऑरेंज कलर का बैंड्स दिखाई देगा ऐसे। कलर भी पूछ लिया जाता है कि इथिडियम ब्रोमाइड डालने के बाद, यानी कि ईटीबीआर, क्या है ये ईटीबीआर, इसको डालने के बाद कैसा कलर दिखेगा, ऑरेंज कलर दिखाई देने लग जाएगा, ऑरेंज। बेटा सारे ही मेन पॉइंट्स हैं, एक भी मैं इधर उधर का फालतू पॉइंट्स लिखवा रही, यहीं से ही क्वेश्चन बनते हैं। और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, इसका एम्पलीफिकेशन करना चालू कर देंगे, क्योंकि बहुत जरा जरा से अमाउंट में ही हमको रिसीव हुआ है ना। अब हमको इसकी मल्टीपल कॉपीज बनानी पड़ेंगी, इसका एम्पलीफिकेशन करना पड़ेगा। Next step is what, amplification of gene of interest. अब जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट तो आ चुका है, लेकिन अब हमें एक्सपेरिमेंट करने के लिए तो ज्यादा कॉपीज चाहिए ना। क्या एक जीन से ही एक्सपेरिमेंट हो जाएगा, सीधा डल जाएगा? नहीं डला फिर दोबारा करना पड़ेगा। तो इसलिए अब हम यहाँ पे क्या इसकी मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसी जीन का एम्पलीफिकेशन हमको करना पड़ेगा। Next step is amplification of gene of interest.
Amplification of gene of interest. Gene of interest का बेटा क्या एम्पलीफिकेशन करना पड़ेगा। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? पीसीआर, यानी कि polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction किसने दी थी? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बेटा जी किसने दी थी? By Kary Mullis, by Kary Mullis. 1970 के अंदर इस टेक्निक को दिया था कैरी म्यूलिस ने, जिसके अंदर हम इतनी सी चेन का, मानो ये इतना सा है और हम इसकी मल्टीपल कॉपीज बना देते हैं। जितने टाइम इस साइकिल को करोगे उतने ज्यादा इसकी मल्टीपल कॉपीज बन जाएगी। इसके अंदर बेटा तीन स्टेप्स लगते हैं। इसके अंदर बेटा क्या तीन स्टेप्स इसके अंदर लगते हैं, थ्री स्टेप्स। इसको हम लोग रेप्लिकेशन भी बोलते हैं, रेप्लिकेशन इस टेक्निक को रेप्लिकेशन भी इसी को ही बोलेंगे, डीएनए से को डीएनए को बनाना। रेप्लिकेशन इसके अंदर बेटा मोटे मोटे तीन स्टेप्स इसके अंदर इन्वॉल्व है। कौन कौन से तीन तीन स्टेप हैं? <coughs> डी ए ई बेटा जी इसके अंदर तीन स्टेप्स हैं, ठीक है। पढ़ लिया है तो अच्छी बात है, जिसको भी भूल गए हैं तो एक बार रिवाइज कर लो। डी ए ई यानी कि क्या, डीनेचुरेशन, डी नेचर बोलो या डीनेचुरेशन बोलो। Second annealing and E is extension. इसके अंदर, इस पूरे प्रोसेस के अंदर केवल और केवल क्या टेम्परेचर किसी में ज़्यादा, फिर कभी कम, फिर कभी ज़्यादा, ऐसे हमें टेम्परेचर मेंटेन करके रखना है इस पूरी टेक्निक के अंदर। क्या टेम्परेचर को मेंटेन, टेम्परेचर कभी ज़्यादा है तो उसको ज़्यादा देना है, कम है तो कम देना है, temperature has to be maintained. और इसके अंदर एंड में जितने नंबर ऑफ कॉपीज बनते हैं ना उसका भी फॉर्मूला होता है, शायद आपको किसी ने बताया नहीं होगा या जानते नहीं होगे, सुन लो, उसका भी फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ कॉपीज, यानी कि अगर हम उसमें उसका एम्पलीफिकेशन कर रहे हैं तो कितना एम्पलीफिकेशन होगा, आ, हम्म, उसका बेटा क्या, उसका क्या कर देना है हमें, नंबर ऑफ कॉपीज का स्क्वायर कर देना है, उतना ही उसका वो हो जाएगा, उतना ही उसका क्या, ये एन क्या है, ये एन है इसके अंदर नंबर ऑफ साइकिल, जितनी बार भी करोगे, यानी कि आपने चार बार साइकिल चलाई तो चार को इसको इंटू कर लो, दो बार साइकिल चलाई तो चार डीएनए बने, कितने नंबर ऑफ साइकिल चलाओगे उतने ही ज्यादा इसके अंदर क्या डीएनए बनते चले जाएँगे। क्लियर?
चलो, अगर आप बेटा पहले स्टेप्स की इसकी बात करोगे तो पहला स्टेप क्या है? डीनेचुरेशन। बहुत इजी है, दो मिनट में बेटा समझ में आएगा, दो मिनट में, बस दो मिनट का कंसंट्रेशन आप सब लोगों का यही होना चाहिए। ये क्या है बेटा? डीएनए है, डीएनए के स्ट्रैंड थे कॉम्प्लीमेंट्री। इसको हमने, इसको हमने बेटा कितना 94 डिग्री सेल्सियस पे रखा, कितना 94 डिग्री सेल्सियस पे इसको रखा, और 94 डिग्री सेल्सियस पे होने के बाद ये डबल स्ट्रैंडेड, ये double stranded DNA single strand में बदल जाता है, यानी कि अभी एट द एंड ऐसा हो जाएगा, five dash to three dash अलग और three dash to five dash अलग, ऐसा अलग अलग हो जाते हैं। ठीक है, सेकेंड स्टेप, बस इसमें बेटा टेम्परेचर का ही खेल है। Second step is annealing. What is the second step? Annealing. Annealing की बात करोगे, इसके अंदर एक छोटा सा आरएनए का प्राइमर जो कि कॉम्प्लीमेंट्री होता है इसके स्ट्रैंड के, वो आके जुड़ जाता है। ठीक है, मानो ये डीएनए था जो अभी हमने अलग करा है ना, five dash to three dash and और three dash to five dash and, ये डीएनए था। यहाँ पे एक छोटा सा आरएनए का प्राइमर आता है, छोटा सा बेटा, छुटकू सा, ऐसे छुटकू सा, इसका कॉम्प्लीमेंट्री होता है और यहाँ पे आके जुड़ जाता है ऐसे, यहाँ पे आके ऐसे जुड़ जाएगा। इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं? एनीलिंग। और किसकी मदद से जुड़ता है? ये जुड़ता है टैग पॉलीमरेज की मदद से। टैग पॉलीमरेज एक ऐसा एंजाइम है बेटा जो हाई टेम्परेचर पे भी एक्टिव रहता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? थर्मस एक्वेटिका। क्या ऐड करते हैं यहाँ पे? ये है टैग पॉलीमरेज। टैग पॉलीमरेज को ऐड करना पड़ता है। ठीक है, इसी को ही हम लोग मतलब डीएनटीपीज भी बोलते हैं। क्लियर? जब इसके अंदर ऐसे आरएनए के प्राइमर्स ऐड हो जाते हैं, किसके आरएनए प्राइमर्स ऐड हो जाते हैं, फिर अब हम इसको क्या कर लेते हैं, इसी को ही, ये वाली जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है इसी को ही लंबा कर देते हैं। क्या कर देते हैं बेटा लोग? लंबा इसी को ही कर देंगे। ठीक है, और ये फिर पूरे के पूरे स्ट्रैंड कंप्लीट हो जाते हैं। कंप्लीट क्या हो जाएँगे? Complete. Next step is extension. Next step is what? Extension.
बच्चा लोग अगर आप लोग एक्सटेंशन की बात करोगे तो ये जो दो स्टैंड अभी हमने बनाए जो कि five dash to three dash and three dash to five dash थे, इसके साथ जितने भी अभी तक हमने आरएनए प्राइमर जोड़े थे जो कि इसके कॉम्प्लीमेंट्री थे, अब वो ऐसे बड़े हो जाएँगे ऐसे। और इनका एक पर्टिकुलर बेटा टेम्परेचर होता है 72 डिग्री, इनका टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। कितने टेम्परेचर पे हो रहे हैं? ये हो रहे हैं 72 डिग्री सेल्सियस पे। क्लियर? अब यहाँ पे ये फिर क्या ऐसे मल्टीपल कॉपीज यहाँ पे बननी लग जाती हैं अपने डिजायर्ड जीन की ऐसे। That is PCR and this is the, आप समझ लो जितनी भी मोटी मोटी चीजें थी ना, 90% चीजें मैंने आपको बहुत ज्यादा अच्छे से समझाने की कोशिश करी है। अगर मैं बेटा चाहती तो मैं सच बता रही हूँ, मैं आपको सीधा सीधा इसमें से आपको पीपीटी भी दिखा देती, मेरे का मेरा कुछ भी नहीं जाता यार। इवन मैं देखो लिख के पढ़ा रही हूँ इसलिए ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए। अब देखो इसी के ही बेसिस पे क्वेश्चन करते हैं, जो कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि आ चुके क्वेश्चन हैं CUET में, एंड कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि यार एक्सपेक्टेड है, एनसीईआरटी बेस्ड है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से उठाए गए हैं। तो तैयार हो बेटा आप लोग क्वेश्चन करने के लिए, मल्टीपल चॉइस करने के लिए बेटा जी? Are you ready everyone? चलो क्वेश्चंस निकाल लेते हैं। I hope कि आप सभी को ये सारी की सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। ई कोलाई, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या होते हैं, बायोटेक्नोलॉजी मॉडर्न क्या है एंड मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी क्या है, नई क्या थी, उसके अंदर हमने किस किस चीज़ का यूज़ करा, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस क्या क्या सामान था, ये सब क्या होता है। लाइगेज क्लियर हो गया है ना, और एंड पीसीआर क्लियर हो गया, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्लियर हो गया। ये दो तीन टेक्निक्स थी जिसका हम यूज़ करके क्या करते थे, बायोटेक यानी कि अपने जीन को निकाला, वेक्टर में डाला और वेक्टर से होस्ट के अंदर डाल दिया। अच्छा एक और चीज मैं बताना भूल गई, हाँ एक और चीज मानो अगर कभी-कभी बेटा क्या होता है ना, कभी-कभी की मैं बात करूं तो ये वाले जितने भी वेक्टर्स थे, ठीक है, इनको हमें क्या, अब ये हाँ एक स्टेप्स तो सॉरी मेरा रह गया, फिर क्वेश्चंस करते हैं, बस दो मिनट और रुक जाएँगे, दो मिनट बेटा मेरे को सभी का कंसंट्रेशन यहीं पे ही चाहिए। अब देखो ये जितना भी फॉरेन जीन था, अब हमने इसको क्या, इसका एम्प्लीफिकेशन कर लिया, अब हम इसको किस में डालेंगे, वेक्टर के अंदर डालेंगे, ठीक है। वेक्टर के अंदर जब हम इसको डालेंगे यानी कि लाइगेशन करेंगे ये वाले जीन का जो हमारा डिजायर्ड जीन था, यानी कि लाइगेशन ऑफ, सुनो एक स्टेप और है इसका, ligation of छोटी सी बात of ligation of foreign gene. Foreign gene को अब हमने कैसे वेक्टर के अंदर डाला? सिंपल सी बात है यार, सिंपल सी बात है, कैसे डालेंगे? प्लाज्मिड के थ्रू। ये प्लाज्मिड और इसके अंदर हमने क्या जोड़ा? इसके अंदर हमने अपना डिजायर्ड जीन डोला, जीन डाला। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं, भूलेंगे नहीं। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? ट्रांसफॉर्मेशन। यानी कि हमने डिजायर्ड जीन को वेक्टर के अंदर डाल दिया। वेक्टर के अंदर जब बेटा डाल दिया तो अब ये वाला जीन इस सेल के अंदर भी तो डाल जाना चाहिए जिसको हमें अब ये क्या है, ये होस्ट है, होस्ट के अंदर भी तो डालना है। अब ये होस्ट के अंदर बेटा कैसे डालेंगे? इसके अंदर पहले हमें ऐड करना पड़ता है एक एलिमेंट, और वो एलिमेंट ऐड करना पड़ेगा ताकि इस सेल को क्या बनाए, कॉम्पिटेंट बनाए। कॉम्पिटेंट यानी कि इस सेल को इस लायक बनाए ताकि ये वाला जो वेक्टर है इसके अंदर आ जाए। इसको हमें अब क्या बनाना पड़ेगा? कॉम्पिटेंट सेल बनाना पड़ेगा। कॉम्पिटेंट सेल बनाने के लिए हमें एक बाइवैलेंसी वाला एलिमेंट जोड़ना पड़ेगा। मोस्टली हम लोग कैल्शियम टू प्लस आयन हम यहाँ पे डालते हैं। कैल्शियम टू प्लस आयन क्या करता है ना, <coughs> इसको यहाँ पे चिपकाने में मदद करता है। यहाँ पे ऐसे यहाँ पे इसको चिपकाने में बाइवैलेंट आयन इसको मदद करता है। और फिर बार-बार इस वाले सेल को ज्यादा टेम्परेचर पे रखते हैं और लो टेम्परेचर, ज्यादा टेम्परेचर, लो टेम्परेचर, जिसकी वजह से इसका ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये वीक हो जाता है। एंड फाइनली ये वाला जो हमारा सेल, हमारा जो क्या है ये प्लाज्मिड, प्लाज्मिड है, ये इसके अंदर आ जाता है। इसको बार-बार क्या करा जाता है, अगेन हाई टेम्परेचर दिया जाता है, फिर low, high, again high temperature, then low. समझ में आ गया? अब हमने कैसे आइसोलेट किया, <clears throat> कैसे उसको वेक्टर के अंदर डाला, और वेक्टर में डालने के बाद बेटा उसको कैसे हमने इसके अंदर इंजेक्ट किया अपने होस्ट के अंदर। क्लियर है वाली बात? अब देखो इसके अलावा अगर हमें वेक्टर मानो किसी में यूज नहीं करना, अगर हमें सीधा फॉर एग्जांपल अगर हमें सीधा अपना डिजायर्ड जीन को किस में डालना है, अपने होस्ट सेल के अंदर डालना है, और ये होस्ट सेल अगर एनिमल सेल है, अगर ये होस्ट सेल बेटा क्या है, एनिमल सेल है, तो इसको एक और मेथड से डाल सकते हैं, that is micro injection, that is micro injection. यानी कि सेल है, ये इसका न्यूक्लियस है, यहाँ पे सीधा इसको इंजेक्शन दे दिया गया, जैसे हमें दे देते हैं ना सीधा इंजेक्शन, और ये वाला जो डिजायर्ड जीन है वो सीधा इसके अंदर पहुँच गया। और कौन सा मेथड है? एक और मेथड है, अगर हमें प्लांट सेल के अंदर पूछ लिया जाए कि प्लांट सेल के अंदर मोस्टली कौन सा यूज होता है, तो बेटा गन वाला यूज होता है, गन।
ठीक है, ये गन है। इसके अंदर क्या होता है ना बेटा, इसके अंदर जो भी हमें जीन भेजना है, फॉर एग्जांपल हमें ये वाला जीन भेजना है, इसको हम टंगस्टन से या फिर इसको गोल्ड से, इसको टंगस्टन से या फिर गोल्ड से, टंगस्टन या फिर इसको गोल्ड से इसको पूरा लपेट देते हैं और फिर हाई वेलोसिटी से यहाँ से ऐसे छोड़ा जाता है, हाई वेलोसिटी से छोड़ा जाता है, क्योंकि प्लांट के सेल के पास सेल वॉल भी मौजूद है, है ना, तो ज्यादा ठोस है ये। हाई वेलोसिटी से घुसाएँगे तो सीधा न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बॉलिस्टन मेथड या फिर गन मेथड, बॉलिस्टन मेथड या फिर इसको क्या बोलेंगे, गन मेथड, या फिर इसको क्या बोलेंगे बेटा लो, gun method. This is the last thing, यानी कि आपको जीन निकालना आ गया, वेक्टर के बारे में पता चल गया और उसको ट्रांसफर के बारे में उसका पता चल गया। अब बेटा बात करते हैं किसका, क्वेश्चंस पे, back to the questions. And आप सब बेटा रेडी हो जाओ पहले क्वेश्चन के लिए। I know अब आप सारे क्वेश्चंस बेटा कर सकते हो, सारे क्वेश्चंस कर सकते हो, जिस जिसने भी ध्यान से अब तक सारी चीजें पढ़ी है ना, अब आप लोग सारे क्वेश्चंस को एक बार देखो, समझो और आंसर देने हैं सभी को, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन क्या बोलता है, <clears throat> select the correct order of processing of PCR. अभी जस्ट बताया यार, पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, यानी कि छोटे से डिजायर्ड जीन को बहुत सारी उसकी कॉपीज बनाता है, उसका एम्पलीफिकेशन कर देता है। अभी मैंने बताया था क्या है, D A E, denaturation, annealing and extension, बेटा जस्ट अभी बताया, कर सकते हो ना यार। टेम्परेचर भी देख लो उसका 72 डिग्री, ओ, इसका है 94 डिग्री सेल्सियस, किसी किसी बुक में 96 तक भी दे रखा है, इस पे इतना कुछ नहीं है, इस पे अराउंड 40 डिग्री सेल्सियस पे हो जाता है, इस पे अराउंड 72 डिग्री सेल्सियस पर हो जाता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, plasmid vector in DNA recombinant technology means. बेटा प्लाज्मिड वेक्टर अभी तो मैंने आपको बताया क्या है, अब वायरस है जो ट्रांसफर करता है जीन को टू बैक्टीरिया तक, extra chromosomal autonomously replicating circular DNA है, स्टिकी एंड है, any fragment of DNA carrying desirable gene. बेटा आप सभी को पता है सेल्फ रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर है, है ना, इसके पास खुद का सर्कुलर डीएनए मौजूद है, जाहिर सी बात है यार दूसरा ही होगा। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? मुझे पता है अब आप एक बार में सारे क्वेश्चंस कर पा रहे हो, पहले नहीं होते होंगे, पहले नहीं होते होंगे यार ये वाले क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which organism is use to transfer T DNA. अभी बताया था टी डीएनए क्या है, जो कि ट्यूमर कॉज करता था प्लांट के अंदर ने साइंटिस्ट ने उससे क्या वो वाला वो वाला जो जीन था उससे ये वाला कट कर दिया और अपना इसमें डिजायर्ड लगा दिया। किसमें से? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनीफेसिस। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमनीफेसिस, स्ट्रेप्टोमाइसिस नहीं है, सेल्मोनेला टाइफी नहीं है। इसके बारे में तो मैंने बता दिया। इस पे पहले साइंटिस्ट ने देखा था कि कैसे ट्रांसफर ट्रांसफॉर्मेशन होता है सेल्मोनेला टाइफी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एक सेकेंड ये वाला नहीं, हाँ, next question is ballistic gene gun is suitable for. बेटा अभी बताए बोलिस्टिक जीन गन किसके लिए सूटेबल है? Disarming pathogen vectors, transformation of plant cell, constructing recombinant DNA by joining with vectors, DNA fingerprinting. बेटा अभी बताया बोलिस्टिक जीन गन मेथड, इसके अंदर हम जीन के ऊपर गोल्ड या फिर टंगस्टन की प्लेटिंग कर देते हैं, फिर उस गन से हाई वेलोसिटी पे प्लांट सेल के अंदर डालते हैं, क्योंकि प्लांट सेल के पास क्या है, सेल वॉल भी मौजूद है, जो कि किससे बनी हुई है बेटा जी, जो कि सेलुलोज से बनी हुई है ना। तो क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन कर रहे हैं हम किसके अंदर बेटा, प्लांट सेल्स के अंदर। <coughs> क्लियर। इसके बाद how are transformants from non transformants, how are transformants selected from non transformants, यानी कि कुछ सेल्स हैं, किसी किसी सेल्स के अंदर तो क्या हमारा डिजायर्ड जीन लग चुका है, किसी के अंदर नहीं लगा है, हम कैसे पहचानेंगे किसके अंदर लग गया है और किसके अंदर नहीं लग गया है? अभी बताया था, जल्दी से बताओ ऑप्शन बन के। Presence of more than one recognition sites in vector RNA, presence of alien DNA into the vector DNA result into insertion inactivation of selectable marker. Third है antibiotic resistance gene gets inactivated due to insertion of alien DNA. अभी तो मैंने बताया था यार, कोई सेल है, मानो उसके पास यहाँ पर क्या लगा हुआ है, यहाँ पे बेटा उसके पास एम्पिसिलिन लगा हुआ है, लेकिन उसके अंदर एक सेल के अंदर आर डीएनए लग गया और इसकी जगह पर क्या हमारा अपना, अपना डिजायर्ड जीन लग गया, यानी कि ये जो एम्प्लीफिकेशन रेजिस्टेंस जीन था अब यहाँ से गायब हो गया, इनएक्टिवेट कर दिया। तो ये दोनों ही आंसर ठीक है बेटा, बोथ टू एंड थ्री। आ रहा है मजा नहीं आ रहा, कर पा रहे हो क्वेश्चंस नहीं कर पा रहे यार, दिल पर हाथ रख के ना एक बार कमेंट सेक्शन में लिख देना, ठीक है, हो पाए क्वेश्चंस कि नहीं हो पाए, और ये चैप्टर ऐसा समझ में आया कि पहले ऐसा नहीं आया था कभी भी। Next question, which of the following is not a characteristics of PBR 322?
इसकी कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, कौन कौन बता सकता है यार पीबी थ्री ट्वेंटी टू क्या है? एक मैन मेड प्लाज्मिड है, पी फॉर प्लाज्मिड है, बी और आर उन साइंटिस्ट का नाम है जिन्होंने इसको बनाया है, थ्री ट्वेंटी टू स्लैब का नाम है जिसमें यह आइसोलेट किया गया था, ठीक है। तो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी नहीं है? देखो फर्स्ट आर्टिफिशियल क्लोनिंग वेक्टर है 1977 के अंदर कौन से साइंटिस्ट ने बनवाया? बोलवियर एंड रॉड्रिग्यूज। बहुत बढ़िया, ये तो सही है। It is the most widely use versatile and easily manipulated vector, सबसे ज्यादा यूज होने वाला है। It has two antibiotic resistance gene, tetracycline and ampicillin, बिल्कुल सही बात है, दो इसके पास जीन है। And it does not have restriction site for cell one, बेटा गलत है, इसके पास है सेल वन, सेल वन इसके पास रिस्ट्रिक्शन साइट्स है। एक बार देखना अपना एनसीईआरटी का डायग्राम, समझ में आ जाएगा। इसका आंसर है बेटा ये। इजी है यार, बहुत इजी है, यूँ आप लोग CUET क्लियर कर लोगे यार, आई गारंटेड। मेरे साथ पढ़ोगे ना ऐसे ही, ऐसे ही मेरे साथ पढ़ते रहे तो मैं बता दूँगी, मैं बता रही हूँ <clears throat> कोई भी टीचर इसी कंटेंट को ना आपको छः घंटे में भी पढ़ाता, लेकिन आप लोग समझते रहे तो बहुत डिटेल में पढ़ा रहा है बेटा, वो डिटेल में नहीं पढ़ा रहा, वो आप लोगों का आपसे समय ले रहा है, उसको उसका घंटे के पैसे मिल रहे हैं जितना घंटा आप उसकी वीडियोस पे देख रहे हो। तो बेटा हर चीज़ को समय उतना ही देना चाहिए जितना वो नीडी है। कोई चैप्टर बहुत बड़ा है यार, नहीं समझ में आता तो उसका ज़्यादा टाइम दो। ऐसे लेके मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं, बहुत हल्के हल्के से टॉपिक पे सात सात घंटे की वीडियोस बना रखे हैं, उनसे उनका टाइम वेस्ट नहीं आ रहा, उनके पास तो ये आ रहा है उससे, लेकिन तुम्हारा टाइम वेस्ट हो रहा है। तो ये सारा ध्यान आप लोगों को खुद ही रखना पड़ेगा, स्मार्ट स्टडी आप लोगों को खुद ही करनी पड़ेगी। आजकल इतना बड़ा इंटरनेट है, what to do what to see, ये आपको खुद ही छांटना पड़ेगा। <coughs> क्वेश्चन नंबर एट देखो, Which of the following is cloning vector? DNA of Salmonella typhimurium cloning vector कौन सा है? टी प्लाज्मिड है, एम्पीसिलिन एंड टेट्रासाइक्लिन लोकाई है, ओरी माइनस पीबीआर 322 है, इज अ क्लोनिंग वेक्टर। जल्दी से बताओ बेटा, वेक्टर का पूछा है। टी प्लाज्मिड तो एक छोटा सा क्या था, एम्पीसिलिन टेट्रासाइक्लिन लोकाई नहीं है, ओराई माइनस तो नहीं होगा, कौन सा हो जाएगा बेटा इसके अंदर से? T plasmid, T plasmid. Clear? Next, next question देखेंगे, which of the following is a palindromic syndrome. मैंने आपको बताया था पैलिंड्रोमिक सिंड्रोम मतलब लेफ्ट से पढ़ लो राइट, या राइट से पढ़ लो लेफ्ट, सेम दिखाई देते हैं, जैसे कि नितिन, वाओ, मलयालम, बहुत सारे सीक्वेंस है यार। अब इसमें से आपको छाटना है कौन सा, किसकी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है यार। ये इधर से पढ़ो, ये तो गलत है, है ना। इधर सी का जी आता ना यार, ये गलत है। सी का जी, जी का सी, ए का ए कैसे हो गया यार, यहाँ पे टी आता, इसका देखो जी का सी, ए का टी, ए टी ए ए, ये वाला बेटा बिल्कुल सही है। Third is the right answer. Palindromic sequence पता है ना, जहाँ पे रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस काम करते हैं। ये बहुत छोटा हो गया क्या, बहुत छुटकू हो गया। सुनो मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ। मिक्सचर कंटेनिंग, देखो मिक्सचर है, उसके पास डीएनए के फ्रेगमेंट्स है। ये लिखा है कि ए सीक्वेंस है, एक ए बैंड है, एक बी है, एक सी है, एक डी है। तो A plus B equals to C है। ए जो, जो है वो बी से ज्यादा भारी है और डी जो है वो सी से भी ज्यादा भारी है। आपको बताना है इनका सीक्वेंस क्या होगा अगर हम इनको जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में रन करेंगे। आपको मैंने अभी लिखा है कि अगर जो शॉर्टर है, जो सबसे हल्का है, वो सबसे नीचे, फिर उससे भारी, उससे ऊपर, उससे भारी, उससे ऊपर, ऐसे इसको रन करवाना है। The position of this fragment anode to cathode, आपको बताना है एनोड टू कैथोड, यानी कि सबसे लाइटर वाला आपको पहले लिखना है। देखो सबसे लाइटर कैसे होगा, A plus B equals to C है, ए बी से ज्यादा भारी है तो यानी कि ए तो उल्टा हो जाएगा, बी ऐसा हो जाएगा, हम्म ठीक है, और डी सी से ज्यादा भारी है, ठीक है, और सी कैसा है, A plus B equals to C. D कैसा है, डी है ग्रेटर देन सी, तो डी वाला तो देखो सबसे भारी हो गया, और फिर सी कहाँ पे आ जाएगा, ए प्लस बी को मिलाओगे तो सी। बेटा ये वाला सीक्वेंस बनेगा, बी सबसे हल्का, ए उससे हल्का, सी उससे हल्का। कहाँ है ये वाला sequence, B A C D, बेटा पहला वाला ही बी ए सी डी। अभी ये ही किससे आया है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following DNA sequence qualifies to design as a palindrome. बेटा देखो उल्टा जस्ट अपोजिट कर दो, ये तो नहीं होएगा, वन स्टैंड वाला तो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होगा ही नहीं, ये भी नहीं होगा। इन दोनों में से देख लो, जी का सी, ए का टी, सी का जी, जी का जी, टी का टी और जी का सी, यही होगा यार, थर्ड ही होगा, जस्ट उसका उल्टा कर दो, थर्ड ही होगा, ये वाला तो नहीं होगा।
नहीं, ये नहीं है बेटा, देखो, इसका जी का जी का ऐसे ही लिख दिया। जी इधर भी ऐसा, जी इधर भी ऐसा, नीचे वाला है, नीचे वाला। जिन लोगों ने भी फोर्थ ऑप्शन दिया है बेटा, उनका fourth option is the right answer. Twelve देखेंगे what is the source of E coli E coli का सोर्स क्या है? <coughs> बेटा ई कोराई मैंने आपको बताया था ई क्या है, उसका जीनस है, को क्या है, स्पीसीज है, आर क्या है, उसका स्ट्रेन है, एंड फ़र्स्ट क्या है, जिस सीक्वेंस में उसको आइसोलेट किया गया है। ये बेटा इसके लिए Escherichia coli R Y thirteen से लिया गया है, ठीक है, याद रखेंगे बेटा। थर्टीन क्वेश्चन देखो, recombinant DNA technology involve several steps in which initial step is of isolation of the DNA. पहला स्टेप क्या है, आइसोलेशन करना डीएनए का। In which enzymes are used to process for बेटा फंगल, अगर हमें फंगल से अपना डिजायर्ड डीएनए डीएनए निकालना है तो उसका कैसे ब्रेक डाउन करोगे, बताया था। अच्छा, plant cell and bacterial cell, same वही क्वेश्चन यार, सेम वही क्वेश्चन, पूरा एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स हैं ये, और एनसीईआरटी छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। फंजाई को कौन तोड़ेगा बेटा, काइटिनेज। प्लांट को कौन तोड़ेगा, सेलुलेज, एंड बैक्टीरियल को लाइसोजाइम। डी ऑप्शन। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? फोर्टीन देखो, PBR 322 which is frequently used as a vector for cloning gene in E. coli is an, क्या है, ओरिजिनल बैक्टीरियल प्लाज्मिड है, मॉडिफाइड करा है, वायरल जीनोम है, ट्रांसपोरोन है। इतनी देर से यही तो बताए थे कि ये लैब के अंदर बनाया गया है, यानी कि मैन मेड है, तो कैसा हो जाएगा, modified bacterial plasmid. Clear. Next question देखो, fifteenth question, are tumour inducing plasmid widely used in the production of transgenic animal plant is that of. <coughs> ये देखो ट्यूमर है, इंड्यूस कर रहा है plasmid widely used in the production of transgenic plant is that of Escherichia coli, Bacillus thuringiensis, Streptococcus या फिर एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसिस। बेटा याद रखना है, प्लांट्स के अंदर अगर हम ट्रांसफर कर रहे हैं, प्लांट्स के अंदर ना, हाँ देखो प्लांट्स के अंदर ट्रांसफर कर रहे हैं तो कौन सा वेक्टर लगेगा, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसिस। क्वेश्चन बेटा कहीं से भी घुमा के पूछ लिया जाता है, ठीक है। एंड आई होप कि इसी के साथ आपका चैप्टर का रिवीजन हो गया होगा, आपको आइडिया लग चुका होगा कि यार CUET में कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, एंड आपको यार भरोसा हो गया होगा कि किससे पढ़ना है किससे नहीं पढ़ना, आपका कम कितने टाइम में कौन सा चैप्टर आपको देना है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में सबका छोड़ कर जाना यार कि किस किस को नेक्स्ट चैप्टर मुझसे पढ़ना है। ऐसे ही पहले चैप्टर पढ़ेंगे फिर क्वेश्चंस करेंगे। एंड जिस जिसको बेटा वीडियोस पसंद आए हो तो बेटा लाइक जरूर करके जाना, एंड सबका कमेंट में मेरे को चाहिए कि नेक्स्ट चैप्टर मैडम इस पे वीडियो बना दो विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, और सब ऐसे ही बेटा पढ़ते रहो। तब तक के लिए बाय।